Hello friends, welcome to StudyIQ, myself Ankit Tiwari. और आज जो हमने एक CSAT की सीरीज़ स्टार्ट की थी उसी को हम थोड़ा और आगे बढ़ाएंगे। आज एक और नया टॉपिक सीखेंगे, आज एक और नया टॉपिक पे CSAT लेवल का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए, आप सब आ चुके हैं। Good morning Deepak, good morning Mahakal. चलिए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। आज जो मैं आपको पढ़ाने के लिए लाया था वो टॉपिक का नाम था time and work, ठीक। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले if you want to connect with me, this is my email ID ankit dot tiwari at the rate study I Q dot com, ठीक। और पीपीटी वगैरह अगर आपको चाहिए इन लेक्चर्स की तो मैं इस टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर देता हूँ, Ankit underscore Tiwari underscore C S C, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। अब तक के मैंने नंबर सिस्टम एंड एवरेजेस ये दो टॉपिक कंप्लीट करा दिए हैं आप लोगों के, कंप्लीट करा दिए in the sense you know exam level तक की प्रिपरेशन करा दी है। आपको बस और बस प्रैक्टिस करना है, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से प्रैक्टिस कर लो, आपका वो टॉपिक क्लियर हो जाएगा, नंबर सिस्टम एंड एवरेजेस। चलो तो आगे बढ़ते हैं। जैसा का जैसा कि हमेशा बताता हूँ, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन अगर किसी को नहीं पता है कि भाई CSAT का पेपर कैसा आता है तो याद रखिएगा 80 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं, दो घंटे का पेपर होता है, 200 मार्क्स का पेपर होता है, क्वालिफाइंग है 66, बट ये लाने में कुछ सालों में प्रॉब्लम हो रही है, ठीक। तो ये प्रॉब्लम को ही सॉल्व करने के लिए हम यहाँ पर हैं। हर एक क्वेश्चन ढाई मार्क्स का होता है, ठीक है, और पॉइंट एट थ्री मार्क्स गलत करने पर आपसे ले लिए जाते हैं। 2.5 मिलता है सही करने पे और पॉइंट एट थ्री आपको देना पड़ता है गलत करने पर। क्लियर? इतना याद रखना कि 80 क्वेश्चन होते हैं आपके, जीएस पेपर में 100 होते हैं, तो कंफ्यूज मत रहना। सिलेबस यूपीएससी ने जो बताया है <coughs> जो मैं हमेशा बोलता हूं, तीन सेक्शन में बांट सकता हूं मैं सिलेबस को। CSAT के सिलेबस को तीन ब्रॉड कैटेगरीज में बांट सकते हैं। पहला is reading comprehension, second one is ये लॉजिकल रीजनिंग और जनरल मेंटल एबिलिटी, ये दोनों मिलाकर बनता है रीजनिंग सेक्शन। और आखिरी के जो दो टॉपिक हैं, बेसिक न्यूमरेसी और डेटा इंटरप्रिटेशन, ये बनता है क्वांट या क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। नाम है बस क्वांट या क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, क्वांटिटेटिव एबिलिटी, या आप कुछ भी कह सकते हो उसे। तो ये है पूरा का पूरा सिलेबस। ये दो टॉपिक से क्वेश्चन नहीं आते हैं, डिसीजन मेकिंग और इंटरपर्सनल स्किल से। तो हम अभी कहाँ पर हैं? हम यहाँ पर हैं, we are studying this thing.
जो मैंने CSAT की आपकी सीरीज प्लान की थी, पर्पस क्या था मेरा कि भाई एटलीस्ट दो दिन में एक बार, ठीक है, दो दिन में एक बार दो घंटे तुम्हें मैं कोई टॉपिक समझा दूंगा। ऑल्टरनेट रखा हूं इसीलिए ताकि लोड ना बढ़े आप पे। मंडे वेडनेसडे फ्राइडे, ठीक है, हफ्ते में तीन दिन दो घंटा मैं आपको एक टॉपिक समझाऊंगा और उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस करा दूंगा। आपका क्या काम रहेगा, आप दो घंटा और दे दीजिएगा अपने घर पे, आधा घंटा नोट्स रिवीजन करने के लिए जो बना रहे हो, और डेढ़ घंटा कुछ और क्वेश्चन सॉल्व कर लेना जो भी आपके पास सोर्सेस अवेलेबल हो, है ना। बेस्ट सोर्स होता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, उससे ज़्यादा नहीं बनाना, बहुत है। तो ये मेरा एम है कि हफ्ते में तीन दिन दो घंटा मैं आपको दूंगा और दो घंटा आप और रिवाइज करेंगे। मतलब क्या हो रहा है बेसिकली, चार घंटा एक दिन में, मतलब twelve hours a week, not more than that, इससे ज़्यादा नहीं है। बारह घंटे एक हफ्ते में आप CSAT को देना स्टार्ट करें, you know धीरे धीरे <coughs> जैन फेब आते तक के कंप्लीट हो जाएगा सिलेबस। ये मेरा एम है, ठीक, कि आपको हफ्ते में देना है ट्वेल्व आवर्स, जिसमें से सिक्स आवर्स मैं पढ़ाऊंगा, सिक्स आवर्स आपको खुद पढ़ना पड़ेगा, ठीक। तो ये भी पता ही है आप लोगों को सिलेबस वगैरह। अच्छा, ये है क्वांट का सिलेबस, बेसिक न्यूमरेसी बोलो कुछ भी बोलो, this is the syllabus of quant, जिसमें से हम लोगों ने नंबर सिस्टम और एवरेजेस ये हमने कंप्लीट कर लिया है। जिसने नहीं देखा है वो जाकर प्लेलिस्ट में जाके ये वीडियोस बाद में देख लीजिएगा, ठीक है। नंबर सिस्टम एंड एवरेजेस, ये दो टॉपिक हमने फिनिश कर लिया है। आज क्या लाया हूं मैं एजेंडा में, आज लाया हूं इसको पढ़ते हैं। कुछ लोगों ने मुझे मेल करके बोला कि सर time and work पढ़ाइए, थोड़ा प्रॉब्लम आता है इन क्वेश्चंस में, थोड़ा प्रॉब्लम आता है। तो चलो आज time and work सीख लेते हैं। जो भी प्रॉब्लम थी time and work की वो दो बजे के बाद नहीं होगी, ठीक है, वो दो बजे के बाद नहीं होगी। हमारा सेशन चलेगा ट्वेल्व से टू, टू पी एम तक के, और टू पी एम के बाद time and work की प्रॉब्लम आपकी खत्म हो जाएगी आपके लाइफ से। इस बात की गारंटी मैं दे रहा हूं, ठीक है, इस बात की गारंटी मैं दे रहा हूं कि जो टॉपिक मैं यहां पर कवर करा रहा हूं आपका CSAT से रिलेटेड, वो टॉपिक आपको अलग कहीं और से पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व कर लेना, नथिंग एल्स। वरना अदरवाइज दो घंटा तुम्हारा वेस्ट होगा और मेरा भी। अगर तुम यहाँ पे time and work या यहाँ पे एवरेज पढ़ने के बाद दो घंटा तुम जाकर और कोई सोर्स पे सर्च कर रहे हो तो वो वर्थ नहीं है फिर, ठीक है। तो एम यही रहेगा कि पूरी तरह से टॉपिक को फिनिश किया जाए। तो ये दो टॉपिक फिनिश हो गए हैं, शुरुआत इससे हो रही है time and work. अपना कॉपी पेन सब रेडी कर लीजिए।
चलो अच्छा, एक और चीज बता देता हूँ, ये time and work से ही रिलेटेड होता है, ये पाइप्स एंड सिस्टर्न वाला प्रॉब्लम। <clears throat> टॉपिक नंबर 12 और 15 रिलेटेड रहता है। अगर ये सीख गए ना तो ये भी सीख जाओगे। पाइप्स एंड सिस्टर्न क्या होता है कि कोई टैंक को कोई एक नल 5 घंटे में फिल कर रहा है, ठीक है, और उस टैंक में कोई होल है जो उसको 15 घंटे में खाली कर रहा है। बेसिकली वही रहता है, यहाँ पर आदमी वर्क करता है और यहाँ पर टैप और जो होल रहेगा लीक वो काम करते हैं। पर्पस सेम रहता है, मेथड एकदम सेम रहता है। Time and work, pipes and cisterns, इन दोनों के क्वेश्चन सेम होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, आगे बढ़ते हैं। सिलेबस हो गया, time and work टॉपिक है, और क्या है, हाँ थोड़ा सा थ्योरी बता देता हूँ। जैसे कि मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में कहा था, मैं तुम्हें फॉर्मूला से बम्बार्ड बिल्कुल नहीं करूँगा। तुमने खुद भी देखा है, मैं एक फॉर्मूला जो बेसिक बताऊंगा उसी के बेसिस पे 20 क्वेश्चन सॉल्व करूंगा यहाँ पे, ताकि वो फॉर्मूला ही तुम्हें इंटरनलाइज हो जाए। ये मेरा एम है, ठीक है। एम क्या है मेरा, ऐसा नहीं है कि मैं तुम्हें बता रहा हूँ थ्योरी में कुछ अलग फॉर्मूला और क्वेश्चन में शॉर्टकट के नाम पे कोई अलग फॉर्मूला लगा दे रहा हूँ, वो नहीं होगा। इसलिए देखो क्या किया हूं मैं, यहां से स्टार्ट कर रहा हूं ना, और सीधा क्वेश्चन, एक ही स्लाइड रखा हूं थ्योरी पढ़ाने के लिए, क्योंकि एक ही तरीका होता है यूनिटरी मेथड जो मैं आपको बताऊंगा, और उसी के बेसिस पे हम टफ से टफ क्वेश्चन भी सॉल्व कर लेंगे। तो चलो, क्या फॉर्मूला होता है, क्या होता है यूनिटरी मेथड। आपको इसमें क्वेश्चन दिया रहेगा इस तरीके से कि भैया कैपिटल ए जो है, <laughs> capital A can do a work in 12 days, ठीक है, ऐसा टाइप की स्टेटमेंट लिखा रहेगा। Capital B can do same work in 20 days. Alert हो जाइए, अलर्ट हो जाइए, और यहाँ बोर्ड पे ध्यान दो। गुड आफ्टरनून सबको जिन्होंने अभी ज्वाइन किया है। बट यार हफ्ते में 3 दिन 6 घंटा 12 बजे टाइम पे आ जाओ एकदम। जब मैं टाइम पे आ सकता हूँ तो आप भी टाइम पे आ सकते हैं। आप तो अपने घर से देख रहे हैं लेक्चर, मुझे अपने घर से उठ के स्टूडियो पे आना पड़ता है रिकॉर्ड करने के लिए इतनी ठंड में। तो if I can come in time, you should also come in time, ठीक। क्योंकि अगर आप 10 मिनट और लेट आओगे तो ये जो थ्योरी पढ़ा रहा हूं मैं बेसिक, हर टॉपिक का जो बेसिक होगा शुरू के 10 मिनट में खत्म हो जाएगा, उसके बाद सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन रहेंगे, तो आप क्रक्स मिस कर जाओगे।
ठीक, तो टाइम पे बिल्कुल आप फिक्स कर लीजिए टाइम, 12 से 2, मंडे वेडनेसडे फ्राइडे हम यही मिलेंगे इसी प्लेटफॉर्म पे StudyIQ. तो देखो अब यहाँ ध्यान दो, आपको क्वेश्चन किस फॉर्म में देगा कि भैया कैपिटल ए नाम का कोई आदमी है, वो काम करता है 12 दिन में, ठीक। कैपिटल बी नाम का कोई आदमी है, वो काम करता है, सेम काम करता है 20 दिन में। तो इसके बाद वो आपसे कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है। क्वेश्चन आपको कैसा भी फ्रेम कर सकता है। मैं आपको बता रहा हूं कि डेटा कैसे देगा, क्वेश्चन देगा किस टाइप से। तो इस तरीके के स्टेटमेंट लिखे रहते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए एक ही काम करना है आपको, आपको ऐसे लिखना है कि सबसे पहले मान लो let the work be W, let the work be W. मैं हर वो चीज यहां पर बोर्ड पे लिख रहा हूं, क्यों? ताकि तुम अपने कॉपी में लिखो। क्यों? ताकि जब मार्च में रिवाइज करो तो सब समझ में आ जाए, ताकि जब मार्च में रिवाइज करो तो समझ में आ जाए, इसलिए आप भी हर चीज लिखेंगे। सबसे पहला काम क्या होगा कि जो भी वर्क दिया हुआ है, जो भी वर्क, उसको आप डब्ल्यू मान लोगे, चाहे कुछ भी वर्क हो, ठीक। ये एकदम फिक्स रहेगा कि मैं हर काम को डब्ल्यू बोलूंगा, माय वर्क इज डब्ल्यू, ठीक। अच्छा, तो A can do a work in 12 days, तो मैं ऐसे लिख सकता हूं कि भैया ए जो है वो 12 दिन में डब्ल्यू काम कर रहा है। Can I write like this? Can I write like this कि कैपिटल ए जो है वो 12 दिन में डब्ल्यू काम कर रहा है, कैपिटल बी जो है वो 20 डेज में डब्ल्यू वर्क कर रहा है। ये मैं लिख दूंगा इस तरीके से, ठीक। तो इससे क्या मिलेगा? यूनिटरी मेथड बेसिकली बोलता क्या है, अगर कैपिटल ए 12 दिन में डब्ल्यू काम कर रहा है, अगर कैपिटल ए 12 दिन में डब्ल्यू काम कर रहा है, तो कैपिटल ए एक दिन में कितना काम करेगा? लिख के बताओ मेरे को। अगर कैपिटल ए 12 दिन में डब्ल्यू काम कर रहा है तो भाई वो एक दिन में कितना काम करेगा? एक दिन में वो काम करता है डब्ल्यू बाय ट्वेल्व। एक दिन में वो काम करता है डब्ल्यू बाय ट्वेल्व। अगर एक दिन में बारह, बारह दिन में अगर टोटल काम कर रहा है, टोटल काम क्या है डब्ल्यू, तो एक दिन का काम क्या हुआ डब्ल्यू बाय ट्वेल्व। सिमिलरली अगर बी अकेले काम करता है तो बी के एक दिन का वर्क कितना होगा? हाँ? W by twenty, W by twenty. ये आपको समझना है, यही है यूनिटरी मेथड और कुछ नहीं है। इसी पे पूरे क्वेश्चन बनेंगे। डब्ल्यू बाय ट्वेल्व है एक का एक दिन का काम, और डब्ल्यू बाय ट्वेंटी है बी के एक दिन का काम।
क्लियर है ये चीज? हम्म, इसको अगर मैं इधर ध्यान दो, मान लीजिए ये है मेरा total work W, this is my total work W। क्या है टोटल वर्क W? एक रेक्टेंगल बनाना इतना बड़ा सा, ये है मेरा वर्क, एक रेक्टेंगल बनाना इतना बड़ा सा। तो ए जो है एक दिन में कितना काम कर रहा है, this is the work done by A. A जो है इतना बड़ा रेक्टेंगल बना ले रहा है, ठीक है, this is the work done by A. A कितना काम कर रहा है, W बाय ट्वेल्व। ये है W बाय ट्वेल्व, एक दिन का ए का काम। अब बी कितना दिन में काम कर रहा था? <clears throat> बी का था W बाय ट्वेंटी। मान लीजिए this is the work done by B. अगर ए प्लस बी मिल के काम करते हैं तो एक दिन में वो लोग टोटल इतना काम कर पाएंगे। क्लियर है ये चीज? ये चीज समझ में आई आपको कि ए और बी मिल के एक दिन में इतना काम कर रहे हैं। एक दिन का काम है ये ए और बी का, अगर ए प्लस बी मिल के काम कर रहे हैं तो, क्योंकि ए का काम था इतना, बी का काम था इतना, दोनों एक साथ अगर काम कर रहे हैं तो they will do this much amount of work. Clear है यहां तक के? हम्म, ये एक ए प्लस बी के एक दिन का काम है। अगर ए प्लस बी के दो दिन का काम लिखूं कि भैया ए प्लस बी दो दिन में कितना काम करेंगे, तो इस डब्बे को डबल कर दिया जाए, इतना काम करेंगे, इतना इतना, ये है टोटल दो दिन का काम, ये है टोटल दो दिन का काम। अगर तीन दिन का काम बोलूं तो कितना कर लेंगे, इतना कर देंगे पूरा। ये है टोटल तीन दिन का काम। समझ में आ रहा है? ये है टोटल तीन दिन का काम ए प्लस बी का। तो अगर ये आपसे पूछे कि बताइए ए प्लस बी अगर <coughs> ए प्लस बी अगर पूरा काम मिलके करते हैं तो कितने दिन में कंप्लीट होगा, ठीक है, कितने दिन में कंप्लीट होगा। तो एक बात बताओ, this is one day's work. A, A का वन डे का वर्क कितना था, यहां पे लिखा हूं ना, W by twelve. A plus B अगर एक दिन का काम लिखना है मेरे को तो ए के एक दिन का काम कितना है, W by twelve, plus B के एक दिन का काम कितना है, W बाय ट्वेंटी। ये दोनों का मिलके एक दिन का काम है। ये जो मैंने डब्बा बनाया है ना एक दिन वाला, this is nothing but W by twelve plus W by twenty. और ये दो दिन का काम कितना हो जाएगा, twice of W by twelve plus W by twenty, क्योंकि ये एक दिन का काम है। तीन दिन का काम कितना होगा, thrice of W by twelve plus W by twenty.
क्लियर हो रहा है ये चीज कि ऊपर से आ रहा है? हम्म, एक दिन का काम मेरे को पता है भाई, एक दिन में ए इतना काम करता है, बी इतना काम करेगा, दोनों मिलके कितना काम करेंगे, ऐड कर दिया। दोनों मिलके दो दिन में कितना काम करेंगे, टू से मल्टीप्लाई कर दिया। दोनों मिलके तीन दिन में कितना काम करेंगे, थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया। हाँ, चार दिन में कितना काम करेंगे, चार से मल्टीप्लाई कर दो। देखो इसको एक बार, देखिए इसको एक बार, चार दिन का, पांच दिन का, आप कितने भी दिन का काम निकाल सकते हैं उनका, अगर वो मिलके काम कर रहे हैं तो। अब देखो आगे बढ़ रहा हूं मैं, अगर मेरे से पूछता उसी क्वेश्चन में कि भाई दोनों मिलके कितने दिन में काम खत्म करेंगे, इफ ए प्लस बी अगर एक साथ वर्क कर रहे हैं तो कितने दिन में काम खत्म करेंगे, तो मेरे को नहीं पता, तो मैं मान लूंगा एन नंबर ऑफ डेज में काम खत्म करेंगे। दो चीज आपको एज्यूम करना रहेगा आंख बंद करके, टोटल नंबर ऑफ वर्क क्या है, W, total number of days कितना लगेगा उन्हें काम खत्म करने में, N number of days. A plus B जो है मिलके एन नंबर ऑफ डेज में कितना काम कर लेंगे, क्या है total work, nothing but W, A plus B मिलके। तो क्या होगा, इक्वेशन क्या बनेगी, नंबर ऑफ डेज, यहां पे लिखा था ना, एक दिन का काम दिस, दो दिन का काम ट्वाइस ऑफ दिस, तीन दिन का काम थ्राइस ऑफ दिस। तो एन नंबर ऑफ डेज का काम क्या हो जाएगा, एन नंबर ऑफ डेज का काम N into W by twelve plus W by twenty, और ये किसके बराबर होगा, टोटल वर्क जो कि डब्ल्यू है। ये इक्वेशन बनता है हमेशा, हर क्वेश्चन में यही इक्वेशन बनेगा, हर क्वेश्चन में यही इक्वेशन बनेगा। उसके आगे सॉल्व करना है, अब कुछ नहीं है। वर्क आप मान लेना टोटल वर्क डब्ल्यू, ये डब्ल्यू कैंसिल हो जाएगा इससे, बट डब्ल्यू मान के सॉल्व करिएगा, कंफ्यूजन नहीं होता। कई बुक्स में आपको one by twelve, one by twenty equal to one लिखा रहता है, वो काम मत करिएगा। एक वेरिएबल मान लीजिए डब्ल्यू जो कैंसिल हो जाएगा एंड में। तो आ गया आंसर, क्या आया, N into one by twelve plus one by twenty is equals to one आ गया। नंबर ऑफ डेज कितना आता है इसमें, नंबर ऑफ डेज आ जाएगा twenty plus twelve divided by, sorry twenty into twelve not plus, Twenty into twelve divided by twenty plus twelve, यही है पूरा time and work कंप्लीट, इतना ही है, इतना ही है। इसको सॉल्व कर लेना कितना आएगा, two forty divided by thirty two, तो सॉल्व कर लीजिएगा, दैट्स नॉट एन इशू। तो इसी तरीके से क्वेश्चन आएंगे। यूनिटरी मेथड यही होता है कि अगर ए जो है बारह दिन में काम कर रहा है तो एक दिन का काम कितना हुआ, डब्ल्यू बाय ट्वेल्व। बी अगर बीस दिन में काम कर रहा है तो बी का एक दिन का काम क्या हुआ, W by twenty. A plus B का एक दिन का काम कितना हुआ, W by twelve plus W by twenty, जो ये डब्बा बनाया था, कहाँ गया ये, ये है ए प्लस बी के एक दिन का काम। टोटल नंबर ऑफ काम कितने दिन चलेगा नहीं पता, एन नंबर ऑफ डेज चलेगा। तो एन इंटू ये डब्बा करूंगा अगर मैं, एन इंटू ये वाला डब्बा, तो किसके बराबर आना चाहिए, टोटल बॉक्स के बराबर। वही है इक्वेशन। तो इसी के साथ आपका time and work की थ्योरी फिनिश होती है। ठीक है, हर क्वेश्चन में इसी कंसेप्ट के बेसिस पे सॉल्व करना है, नथिंग एल्स। ठीक है, आंसर कुछ लोगों ने दिया है सेवन पॉइंट फाइव आ रहा है, ठीक है, सॉल्व कर लेना उसको, आ जाएगा आंसर। ये तो आपको समझाने के लिए मैंने डेटा लिया था, एक बार अगर नोट करना है तो कर लीजिए। ये यहाँ से स्टार्ट किया था मैंने, एक बार नोट करना है या स्क्रीनशॉट लेना है, जो भी करना है कर लो। सीधा क्वेश्चन पे आऊँगा मैं। <coughs> फिर ये आया था, ठीक है, दो दिन का, एक दिन का वर्क इतना, दो दिन का वर्क उतना, तीन दिन का वर्क उतना, अगर चार दिन होगा तो फोर से मल्टीप्लाई कर लेंगे, एन डेज होगा तो एन से मल्टीप्लाई कर लेंगे। और फिर था ये कि एन डेज में काम कंप्लीट कर रहे हैं, तो मैंने इक्वेशन निकाल ली, एन की वैल्यू आ गई two forty by thirty two. कितना आया ये, टू फोर्टी बाय थर्टी टू। <coughs> लिख लो, फिर आगे बढ़ेंगे सीधा। आई होप ये क्लियर हो रहा होगा, आई होप ये क्लियर हो रहा होगा। अब ये क्वेश्चन पढ़ोगे ना, इसी में ये अलग-अलग इनोवेशन करते हैं, अलग-अलग इनोवेशन करते हैं, उनको करने दीजिए, पर तरीका मेरा क्वेश्चन सॉल्व करने का यही रहेगा।
और एक और मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप लोगों से, ठीक है, कि रिक्वेस्ट बोलो या मेरा ऑर्डर बोलो, जो भी बोल लो, जैसा मैंने लिख के सॉल्व किया ना पूरा, अगर आपको time and work नहीं आता, time and work के सवाल नहीं बनते हैं, तो you know ये रिक्वेस्ट है मेरी कि कम से कम 40 क्वेश्चन ऐसे ही लिख के सॉल्व करना, टाइम की चिंता मत करना exam में। मैंने कहा था एक्यूरेसी पहले आएगा, टाइम बाद में, स्पीड बाद में आ जाएगा, ऐसे लिख के सॉल्व करना, क्योंकि एक बार अगर आपको ये मेथड इंटरनलाइज हो गया तो जब आप exam में सॉल्व करेंगे तो आप सीधा ये इक्वेशन लिखेंगे, आपको वो सब लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप डायरेक्ट डायरेक्ट ये लिखने जाओगे तो गलती कर दोगे शुरू में, इसीलिए रुक जाओ, 40 क्वेश्चन कम से कम पूरा लिख के सॉल्व करो, फोर्टी फर्स्ट क्वेश्चन से आप ये डायरेक्ट इक्वेशन लिख सकते हो, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब कहाँ से सवाल चालू था, यहाँ से था ना। चलिए बनाइए वाला क्वेश्चन, अटेम्प्ट कीजिए, क्या कह रहा है, अटेम्प्ट कीजिए इस क्वेश्चन को <laughs> कि कैपिटल ए जो है कोई काम 10 दिन में कर रहा है, कैपिटल बी सेम काम 12 दिन में कर रहा है, मिल के काम करेंगे तो कितने दिन में खत्म करेंगे? तुरंत आंसर बताओ, आधे मिनट में। यही वाला क्वेश्चन मैं बनाया था अभी, बस डेटा चेंज करना है। देखो इधर, अभी मैं लिख के बता रहा हूं आपको क्योंकि आपकी कॉपी में ऐसे ही लिखा होना चाहिए। कैपिटल ए 10 दिन में कितना काम कर रहा है, डब्ल्यू, तो कैपिटल बी जो है वो 12 दिन में कितना काम कर रहा है, सेम काम डब्ल्यू। तो क्या आ गया देखो, कैपिटल ए का एक दिन का वर्क कितना आएगा, 10 दिन में डब्ल्यू काम कर रहा है तो एक दिन में कितना काम करेगा, डब्ल्यू बाय टेन, ठीक है। सिमिलरली कैपिटल बी एक दिन में कितना काम करेगा, क्लियर दिख रहा है, डब्ल्यू बाय ट्वेल्व। तो ए प्लस बी अगर मिलके काम करते हैं तो एक दिन में कितना काम कर लेंगे, W by ten plus W by twelve. ये अगर मिलके काम कर रहे हैं तो वो इतना काम करेंगे, W by ten plus W by twelve. अब आपको पता है कितने दिन में काम खत्म हो रहा है, let number of days be N, तो क्या इक्वेशन बनेगी, नंबर ऑफ डेज इनटू एक दिन का वर्क is equals to total work. ये डब्ल्यू डब्ल्यू इससे कैंसिल हो जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा, number of days is equals to 12 plus 20 मतलब 120 बाय 22 मतलब 60 बाय 11 डेज। आई होप ये बन गया होगा सबसे, 60 बाय 11। गुड, नफीस का सबसे पहले आंसर आया है 60 बाय 11 डेज। सेम है प्रोसेस, कुछ भी नहीं करना है इसमें, देख लीजिए एक बार इसको। आया और किसी का आंसर कि नहीं, सिर्फ नफीस का ही आया है। ए का एक दिन का वर्क लिख लो, बी के एक दिन का वर्क लिख लो, दोनों का मिला के वर्क लिख लो, और फिर नंबर ऑफ डेज अगर एन है, वन डे का work is equals to total work. N की वैल्यू आ गई 120 बाय 22। कहाँ से आया ये, 12 इंटू टेन हो गया 120, और 12 प्लस 10 हो गया नीचे में 22, 60 बाय 11, 5.45 डेज आएगा आंसर। अभी भी सिर्फ दो ही कमेंट आए हैं इसमें चैट में, मतलब क्या दो ही लोगों के आंसर आए हैं? हम्म, प्रिया जी का आंसर आया है और नफीस का आंसर आया है, बाकी जनता, हाँ, ग्रेसी का भी आंसर आया है। गुड। ये हटाऊं क्या, एक फॉर्मूला बताना था तुम्हें, जिनको इतना सारा मेहनत नहीं करनी उनके लिए एक सॉल्व ऐसे ही करना, बट एक फॉर्मूला लिखा दे रहा हूं मैं। हम्म, हम्म, ये देखो फॉर्मूला क्या बोल रहा है, नंबर ऑफ डेज, इसी में से देख के बता रहा हूं, कई किताबों में लिखा रहता है, multiplied by one day work is equals to total work. यही फॉर्मूला है जो मैं लगा रहा हूं कि अगर नंबर ऑफ डेज अगर एन है तो एन इंटू एक दिन का काम इज इक्वल्स टू टोटल काम, ठीक है, एन इंटू एक दिन का काम इज इक्वल्स टू टोटल काम। यही फॉर्मूला यहाँ पे भी लगाया गया है, देख लेना इसको, तब इसको देख लीजिएगा। Number of days into one days work is equals to total work. Book में पढ़ोगे तो ये डब्ल्यू नहीं लेते हैं, तो यहाँ वो सीधा ही 1 से सॉल्व करते हैं, तो 1 by twenty, one by twelve equal to 1 होता है, बट वो कंफ्यूजिंग होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम्म, ये वाला क्वेश्चन राजू वाला बाद में, पहले ये वाला बनाओ, ये सब डिवाइड में है, ठीक है, बनाइए इसको, solve this question. Same question है प्रैक्टिस के लिए आपके।
जल्दी से। ए कोई काम कर रहा है बीस दिन में, बी वही काम कर रहा है पंद्रह दिन में, तो मिलके काम करेंगे तो क्या होगा? मिलके काम करेंगे तो कितने दिन में काम खत्म होगा? फॉर्मूले से भी बना सकते हो डायरेक्ट, पर क्योंकि आप पहली बार सीख रहे हैं, मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूं, तो मैं लिख दे रहा हूं आपके लिए। कैपिटल ए बीस दिन में कितना काम कर रहा है? डब्ल्यू। तो कैपिटल ए का एक दिन का काम कितना होगा? W by twenty. Capital B पंद्रह दिन में कितना काम कर रहा है? डब्ल्यू। तो कैपिटल बी का एक दिन का काम कितना होगा? W by fifteen. ये देखो, ये दो चीज काम का है, W by twenty and W by fifteen. अगर किसी को इसमें डाउट हो रहा है कि मैं ये कैसे लिख रहा हूं तो तुरंत कमेंट करके बताए। आठ आ रहा है सबका answer, eight point five seven B, okay, option number B check कर लेते हैं। तो ए प्लस बी एक दिन में कितना काम करेंगे? W by twenty plus W by fifteen. यह है वन डे का वर्क। अब आपको पता है क्या करना रहता है भाई, टोटल नंबर ऑफ डेज है N, N into W by twenty plus W by fifteen is equals to total work. जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी तब आप ये सारा स्टेप को एग्जाम में नहीं लिखेंगे, आप सीधा यहां से चालू करेंगे question, number of days into one day's work. But चालीस क्वेश्चन ऐसे लिख के बनाना है, चालीस क्वेश्चन आपको वैसे लिख के बनाना है, ठीक। तो क्या हो जाएगा, डब्ल्यू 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 सब कैंसिल हो गया, N is equals to twenty into fifteen divided by thirty five, ये आ जाएगा। ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन कर दिया तो कितना बनेगा ये, ये इसको ट्वेंटी रहने देते हैं, इसको आ गया थ्री, ये आ गया सेवन, तो sixty by seven days, sixty by seven, sixty by seven आ रहा है ना, हाँ। तो क्या हो जाएगा, एट सेवन ज़ा fifty six plus four, option number B. Mixed fraction आपको पढ़ा दिया था मैंने पहले क्लास में, मिक्स्ड फ्रैक्शन मैंने पढ़ाया था। Sixty by seven is the final answer, option number B, क्योंकि एट कितना है, फोर बाय सेवन को कैसे लिखता हूं मैं, eight into seven plus four by seven, eight into seven fifty six, fifty six plus four sixty by seven, sixty by seven.
अब और ऐसे ही सवाल कराने की ज़रूरत नहीं है, शायद क्लियर हो गया है अब, नोट कर लीजिए आराम से। क्या ज़रूरत है और ऐसे सवाल कराने की कि थोड़ा अब लेवल को टफ करूँ? हम्म, जल्दी से बताओ मुझे, क्या ज़रूरी है और ऐसे ही सवाल कराऊं या लेवल को थोड़ा टफ किया जाए? अब जल्दी से कमेंट करिए। हम्म, तुम बोलोगे मैं थोड़ा सा स्केल अप करूंगा, स्केल अप किया जाए, गुड। चलिए स्केल अप करते हैं। ये वाला क्वेश्चन नहीं बनाए थे ना, हाँ ये वाला अटेम्प्ट करो। अब कुछ कुछ सीखेंगे नया चीज़, बेसिक्स तो क्लियर हो गए हैं अब। चलो देखो तो इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है, देखिए इस क्वेश्चन को टफ किया जाए, टफ हो गया है मतलब। देखो तो मैं तुम लोगों से बस पूछ लिया था, वरना अगला क्वेश्चन यही था, मैं वैसे क्वेश्चन और लाया नहीं था। तो तुम लोगों से मैं कोई चीज़ पूछता हूँ तो इससे ये बताने के लिए कि भाई हाँ तुम यू नो सूडो एम्पावरमेंट है तुम लोगों के लिए, बट मैं करूँगा वही जो मुझे करना है, ठीक है। चलो सॉल्व करो इसको। वैसे टफ क्वेश्चन इसमें है नहीं कुछ, कोई टॉपिक मतलब CSAT में ही कुछ टफ नहीं है। अगर तुम सही तरीके से पढ़ो तो ये क्वेश्चन भी इजी लगेगा बनाने में। साहिल ने तो आंसर भी दे दिया। चलो देखो क्या कह रहा है, जिनको अभी तक नहीं समझ में आया है वो एक बार बोर्ड पे ध्यान दे। राजू जो है 25% ऑफ अ वर्क कर रहा है 5 दिन में, ठीक। तो राजू जो है 5 दिन में, अब देखो <coughs> ट्रैप क्या है इसमें कि राजू जो है वो 5 दिन में टोटल वर्क नहीं कर रहा। हमेशा यहाँ पे मैं डब्ल्यू लिख देता था, वो कितना काम कर रहा है 25% ऑफ द वर्क, मतलब 25/100 इंटू डब्ल्यू। कितना काम कर रहा है 5 दिन में, 25/100 इंटू डब्ल्यू ये कर रहा है वो। मतलब यहां पर कितना आएगा, हटाओ तो, हम्म, तो यहां पे कितना आ जाएगा डब्ल्यू बाय फोर। राजू 5 दिन में डब्ल्यू बाय फोर काम कर रहा है, तो राजू का एक दिन का काम कितना होगा, 5 दिन में डब्ल्यू बाय फोर मतलब एक दिन में डब्ल्यू बाय फोर इंटू फाइव मतलब डब्ल्यू बाय ट्वेंटी। ये है राजू के एक दिन का काम, ये आपको समझना है इसमें।
यह आपको समझना है कि राजू पाँच दिन में अब इस बार टोटल वर्क नहीं कर रहा था, टोटल वर्क का पच्चीस परसेंट कर रहा था, तो एक दिन का काम आ गया डब्ल्यू बाय ट्वेंटी। अच्छा, how many days will he take to complete the work ten times? वही कहानी, let number of days be N. तो देखो यहाँ पर एकदम ध्यान से, N number of days into एक दिन का work W by twenty, number of days N into एक दिन का work is equals to total work. Total work कितना है इस बार? How many days he will take to complete the work ten times, मतलब दस गुना W, W W cancel, N is equals to two hundred, option number C. एक टफ क्वेश्चन नहीं मिलेगा इसमें अगर कंसेप्ट क्लियर है तो, बस कॉम्प्लिकेशंस रहेंगे, कुछ क्वेश्चन में कुछ बदल देगा, कहीं कुछ बदल देगा, बाकी सब सेम रहेगा। तो राजू को दस गुना काम करने में कितना दिन लगेगा? दो सौ डेज लगेंगे, option number C. I hope समझ में आया होगा। <coughs> आई होप समझ में आ गया होगा। काफी लोग का आंसर आया था। सबसे पहले प्रिया का आया था, फिर आया था ट्रैवल स्फीयर का, तनु का, मोनू का, डॉक्टर पाटिल, नाफीज, ग्रेसी। गुड। जिनका नहीं आया उनको भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, पर हाँ मेरे समझाने के बाद समझ में आ जाना चाहिए। चलिए अगले सवाल पे पहुंचते हैं। ये तो बन गया था, ये भी बन गया था, ये भी बन गया था। हाँ थोड़ा और अलग सा क्वेश्चन, नेक्स्ट वन पढ़ो इसको, क्या कह रहा है। कैपिटल ए कोई काम बीस दिन में कर रहा है, ठीक, वो पांच दिन के लिए काम किया, उसके बाद चला गया, he works at it for five days, उसके बाद बी लग गया उस काम में, बी ने और दस दिन लिए और काम खत्म हो गया पूरा। तो आपको बताना है दोनों मिल के काम कितने दिन में खत्म करेंगे। समझ में आया क्वेश्चन? कैपिटल ए बीस दिन में एक काम को पूरा खत्म कर देता है, तो कैपिटल ए ने पांच दिन तक काम किया, उसके बाद वो चला गया, एक नया आदमी आ गया बी, और बी ने और दस दिन लिए काम खत्म करने में। तो आपको बताना है कि दोनों मिल के काम करेंगे तो कितने दिन में खत्म करेंगे। देखो इसको ट्राई करके।
<coughs> कीजिए ट्राई। मैं लिखता हूं, देखो कैपिटल ए 20 दिन में डब्ल्यू वर्क कर रहा है, तो कैपिटल ए का एक दिन में काम कितना होगा, डब्ल्यू बाय ट्वेंटी। ये हो गया एक दिन का काम। आंसर आया है मृणाल का और ट्रैवल स्फीयर का बी। देखते हैं क्या होगा। कैपिटल ए एक दिन में इतना काम कर रहा है, डब्ल्यू बाय ट्वेंटी। अच्छा, कैपिटल बी को कितना समय लग रहा है काम खत्म करने में, मुझे नहीं पता, वो गिवन नहीं है। तो मैं क्या मान रहा हूं, कैपिटल बी को लगेगा, जो चीज नहीं दिया है वो लगेगा X number of days W काम करने में। बी के एक दिन का काम या बी का टोटल दिन कितना लग रहा है वो गिवन नहीं है, तो बी लिया एक्स डेज, तो बी का एक दिन का काम कितना होगा, डब्ल्यू बाय एक्स। ये दो डेटा मुझे मिल गया, ए के एक दिन का काम और बी के एक दिन का काम। ठीक है, ये हो गया आपका, दोनों के एक एक दिन का काम मुझे मिल गया। अब देखो हो क्या रहा है, कैपिटल ए कितने दिन के लिए काम कर रहा है, सिर्फ पांच दिन के लिए। तो कैपिटल ए का वर्क कितना होगा, फाइव इंटू, यहां पे दोनों एक साथ काम नहीं कर रहे हैं, यहां पे दोनों एक साथ काम नहीं कर रहे हैं, पहले पांच दिन ए काम कर रहा है, फिर बचे हुए दस दिन बी काम कर रहा है। तो कैपिटल ए ने पांच दिन तक काम किया, कितना काम किया, फाइव डब्ल्यू बाय ट्वेंटी, ये ए का कंट्रीब्यूशन है। ध्यान से समझना, ये ए का कंट्रीब्यूशन है, five into W by twenty plus B ने कितने दिन तक काम किया, टेन मोर डेज, दस दिन तक काम किया, मतलब ten into W by X. ये किसका कंट्रीब्यूशन है, ये है बी का कंट्रीब्यूशन। इज इक्वल्स टू क्या आएगा, टोटल वर्क। तभी तो काम फिनिश हो गया ना, टोटल वर्क। तो क्या बना, डब्ल्यू डब्ल्यू तो कैंसिल हो जाएगा, क्या इक्वेशन आएगी भाई, five by twenty plus ten by X is equals to one, यही आएगा। Ten by X is equals to one minus five by twenty, मतलब ten by X is equals to fifteen by twenty. X is equals to कितना आया बताओ, एक्स आया आपका टू हंड्रेड बाय फिफ्टीन, मतलब forty by three days. B को काम करने में लगेगा forty by three days, B को काम करने में लगेगा फोर्टी बाय थ्री डेज। देख लीजिए अभी आंसर आया नहीं है, मैंने बी का समय निकाल लिया फोर्टी बाय थ्री डेज।
बी का टाइम आ गया फोर्टी बाई थ्री डेज। अब देखो, अरे क्या आ गया, उस पर बाद में आएंगे। आ, ए का कितना था, कहाँ गया, फोर्टी बाई थ्री डेज ना, हाँ। तो ए का एक दिन का काम कितना है, ए का वन डे का वर्क कितना था, डब्ल्यू बाय ट्वेंटी, ठीक। और बी का एक दिन का वर्क कितना था, डब्ल्यू बाय एक्स, एक्स कितना आया था, फोर्टी बाय थ्री, मतलब थ्री डब्ल्यू बाय फोर्टी। ये आया बी के एक दिन का work, three W by forty. तो नंबर ऑफ डेज अगर एन लग रहे हैं मिलके काम करने में, तो W by twenty plus three W by forty is equals to W total work. सब कैंसिल हो गया, कितना आएगा, number of days N is equals to, इसको सॉल्व करो, टू प्लस थ्री फाइव हो जाएगा एलसीएम लेके, तो फोर्टी बाय फाइव, आठ दिन। अगर दोनों मिलके काम करते हैं तो they will take eight number of days. तो ये है, एक बार नोट कर लो, करना है तो है कोई ऑप्शन? हाँ, ऑप्शन नंबर ए, आठ नंबर ऑफ डेज। तुम लोग क्या बता रहे थे कब से? ए बता रहे थे, कुछ लोगों का बी आया था, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, गल, गलत आंसर भी उनका आया जिन्होंने अटेम्प्ट किया। देख लीजिए, इसको लिख लीजिए, लिखना है तो मैं फिर आगे बढ़ता हूँ। आगे का सॉल्यूशन यहाँ पे है, एक स्लाइड में नहीं सॉल्व होता। आपको शुरू में सब कुछ लिख के सॉल्व करना है, बाद में आप डायरेक्ट इक्वेशन लिखने लगेंगे, वो प्रैक्टिस से आ जाएगा। बट स्टार्टिंग में ही अगर डायरेक्ट लिखना चालू करोगे तो गलतियां हो सकती है। ठीक है, क्लियर है ये चीज? आगे बढ़े, आगे बढ़ा जाए, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ देखो, इसके पहले ये एक चीज़ आपको एक छोटा सा इंफॉर्मेशन देना था जो आपको पता भी है, जिनको नहीं पता है उनके लिए, कि हम लोग study iq में we are launching a course. क्या है कोर्स का नाम? S I P plus success in prelims 2023। सुनो, prelims आपके ओवरऑल आपके गोल के बीच में एक बैरियर बन के ना खड़े हो, इसके लिए ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है, सक्सेस इन prelims. ठीक, इसको आपको क्या करना है, studyiq डॉट कॉम पे जाना, ये आपको कोर्स मिल जाएगा। इस कोर्स के फीचर्स आप देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है। क्या कर रहे हैं हम लोग, Static और Current Affairs एक साथ मिक्स करके पढ़ा रहे हैं।
Static and current affairs एक साथ मिक्स करके पढ़ा रहे हैं। NCERT और स्टैंडर्ड बुक सब कुछ कवर कर रहे हैं। डाउट नहीं रहना चाहिए ना कि यार मैं NCERT पढ़ूं, बिपिन चंद्रा पढ़ूं कि ओल्ड NCERT पढ़ूं, फाइन आर्ट्स पढ़ूं कि नितिन सिंघानिया पढ़ूं। Exam के पहले ये क्वेश्चन उठ जाते हैं कि यार इन्वायरमेंट में क्या करूं, शंकर IAS पढ़ूं कि कोई और बुक देख लूं, पॉलिटी में क्या NCERT रिवाइज करना चाहिए कि लक्ष्मीकांत सफिशियंट है कि, कि सुभाष कश्यप पढ़ूं। मतलब एम्बिगिटी डाउट्स बहुत आते हैं exam के पहले, अभी नहीं आते। हाँ हाँ, इसमें आपको डाउट अभी नहीं आएंगे, जब exam आ जाएगा तब डाउट आता है। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग NCERT और स्टैंडर्ड बुक से जो काम का चीज़ है वो हम निकाल के आपको बता दे रहे हैं, ठीक। तो ये सारी चीज़ें आपका हर एक क्लास के बाद टेस्ट होगा, एक तो क्लासेस लाइव होंगी और हर एक क्लास के बाद टेस्ट होगा, जितना पढ़े हो वहीं का वहीं क्लियर हो जाए टेस्ट देकर। और अराउंड मार्च तक के आपको कॉन्फिडेंस दिला दिया जाएगा कि Prelims निकल रहा है। कॉन्फिडेंस बहुत जरूरी रहता है अगर आप Prelims का पेपर देने जा रहे हैं तो। कॉन्फिडेंस Prelims क्या मेंस में भी, बट प्री में ज़्यादा ज़रूरी रहता है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हैं। हाँ, नोट्स मिलता है रिवीजन के लिए, नोट्स भी बना के दे रहे हैं ताकि exam के दस दिन पहले, पाँच दिन पहले रिवाइज क्या करोगे। और CSAT के भी क्लासेस होंगे, और ये जो टेस्ट का पूछ रहे थे आप, UPSC लेवल का test, all India open test, ये सारी चीज़ें आपकी होंगी। तो आप ये देख सकते हैं, if you want to join, उन्नीस December से शुरू होगा, सात बजे से लाइव चलेंगे ये सेशन। मुझे जहाँ तक पता है शायद मार्च एंड तक के आपका फिनिश करा देंगे, ताकि आप जाइए घर। तो ये आप देख लीजिएगा इसको। इसकी टोटल फीस कुछ है eleven thousand five hundred, but हाँ अगर आप ए टी लाइव मेरा कोड यूज़ करते हैं A T L I V E, तो you will get it at six thousand rupees. Six thousand rupees में पूरा का पूरा pre including test series, including notes, current affairs, CSAT, सारी चीज़ें कवर हो रही हैं। तो आप इसको एक बार देख लीजिएगा study I Q dot com पे, ठीक। तो चलो आगे बढ़ते हैं, कहाँ कहाँ पे थे, हाँ चलिए ये वाला बनाओ, ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो, ट्राई करो उस क्वेश्चन को। आ, प्रिया ने कहा है सर ये क्या सिर्फ Prelims के लिए है? सिर्फ, बिल्कुल आपका Prelims जो है मार्च तक के पूरी की पूरी प्रिपरेशन हो जाएगी, टॉपिक, हर एक टॉपिक, हर एक section, including revision notes, including current affairs, including NCERT और स्टैंडर्ड बुक, इंक्लूडिंग CSAT। और CSAT में भी सिर्फ ये मैथ्स वाला पोर्शन नहीं, क्वांट, रीजनिंग और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन।
जैसे मैं अपने क्लासेस में ही बोलता हूँ स्टूडेंट्स को कि यार CSAT में ना प्रिपरेशन इस लेवल की होनी चाहिए कि पेपर दे के आने के बाद सिर्फ और सिर्फ पेपर वन का सॉल्यूशन मिला रहे हैं, पेपर टू का सॉल्यूशन लेने का लोड भी नहीं लेना कि भैया मेरे को पता है सिक्सटी सिक्स में ले आऊँगा, कैसा भी पेपर हो, डजेंट मैटर। ये आंसर आया है मृणाल का फोर डेज। चलिए देखते हैं क्या कह रहा है क्वेश्चन। इधर देखो, ए जो है ये थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन है। कैपिटल ए जो है दीवार को बिल्ड कर रहा है दस दिन में। कैपिटल ए दस दिन में दीवार को बिल्ड कर रहा है। कैपिटल बी जो है पांच दिन में बिल्ड कर रहा है सेम वॉल को। कैपिटल ए काम कर रहा है दस दिन में, कैपिटल बी काम कर रहा है पांच दिन में। अच्छा, सी की क्या कहानी है? सी दीवार को बिल्ड नहीं कर रहा, डिस्ट्रॉय कर रहा है बीस दिन में। ए और बी बना रहे हैं, सी जो है वो बिगाड़ रहा है इस क्वेश्चन में। यह आपको समझना है कि ए और बी जो है वो बना रहे हैं और सी जो है वो बिगाड़ रहा है बीस दिन में। अगर ये सब एक साथ मिलके काम करते हैं तो दीवार कितने दिन में बन जाएगी? This is the question. A और बी बना रहे हैं, सी बिगाड़ रहा है। ठीक है, देखो ध्यान से देखना, एक नया कंसेप्ट सीखोगे। कैपिटल ए, वही मेरा रिचुअल कि शुरू में पूरा लिखूंगा, डब्ल्यू वर्क कर रहा है। कैपिटल ए दस दिन में डब्ल्यू काम कर रहा है। डब्ल्यू काम क्या है मेरा? दीवार बिल्ड करना, पर मैं उसको डब्ल्यू ही बोल रहा हूं। एक दिन में कितना काम करेगा? W by ten. Capital B पांच दिन में दीवार बना रहा है, डब्ल्यू वर्क, तो कैपिटल बी एक दिन में कितना काम करेगा? डब्ल्यू बाय फाइव। हाँ, ये ये दो चीजें मुझे मिल गई काम की। कैपिटल ए डब्ल्यू बाय टेन काम कर रहा है और कैपिटल बी जो है वो और कैपिटल बी जो है वो डब्ल्यू बाय फाइव काम कर रहा है एक दिन में। ठीक है, आ, मुझे कुछ क्वेरीज आ रहे हैं रिगार्डिंग आपका ये कोर्स के बारे में, एस आई पी प्लस के बारे में। रुक जाइए, अभी क्वेश्चन चल रहा है तो क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए। ये क्वेश्चन के बाद मैं आपके क्वेरीज ले लूंगा एस आई पी के, या सेशन के एंड में हम डिस्कस कर लेंगे, बट अभी इस पे क्वेश्चन पे। ठीक, तो कैपिटल ए काम कर रहा है W by ten, capital B काम कर रहा है डब्ल्यू बाय फाइव। नया चीज क्या है यहाँ पर? सी का बताओ तो सी क्या कर रहा है? सी बीस दिन में, तुम मुझे लिख के बताना अब, कैपिटल सी जो है वो बीस दिन में डब्ल्यू काम करेगा कि माइनस डब्ल्यू काम करेगा? कमेंट करके बताइए। कैपिटल सी जो है वो बीस दिन में डब्ल्यू पॉजिटिव वर्क कर रहा है या नेगेटिव वर्क कर रहा है ये? क्योंकि ये दोनों तो दीवार बना रहे हैं, ये भैया तोड़ रहे हैं। हाँ, जल्दी से बताइए लिख के क्या होगा।
ए और बी बना रहे हैं, सी जो है वो तोड़ रहा है, तो सी का वर्क क्या होगा, पॉजिटिव वर्क कि नेगेटिव वर्क? हम्म, पॉजिटिव वर्क या नेगेटिव वर्क? सी का काम जो है एग्जैक्टली सी जो है 20 दिन में माइनस डब्ल्यू काम कर रहा है, नॉट प्लस डब्ल्यू। इस क्वेश्चन में एक नया चीज सीखने को मिल रहा है, concept of negative work, not positive work, negative work. जो आपको पाइप्स एंड सिस्टर्न पढ़ाऊंगा ना, जो बताया था ना कि टंकी में एक नल से पानी आ रहा है और लीकेज से पानी जा रहा है, तो उसमें भी यही कंसेप्ट आता है कि जो लीकेज रहता है होल, वो नेगेटिव वर्क करता है। यहां पे ये बना रहे हैं, ये तोड़ रहा है, तो सी का एक दिन का वर्क कितना होगा, हम्म, माइनस डब्ल्यू बाय ट्वेंटी। ये बात याद रखनी है इसमें, माइनस डब्ल्यू बाय ट्वेंटी, ठीक है, माइनस डब्ल्यू बाय ट्वेंटी, ये सी के एक दिन का वर्क हो गया। अब हो गया यार, तीनों मिलके कितना काम करेंगे, W by ten plus W by twenty, twenty है ना, नहीं sorry, W by five, W by five और माइनस डब्ल्यू बाय ट्वेंटी, ये सी का काम हो गया, एक दिन का काम, इनटू नंबर ऑफ डेज करूंगा तो क्या हो जाएगा, टोटल वर्क के बराबर। डायरेक्ट इक्वेशन लिख दिया आप, ए का काम, बी का काम, सी का काम, टोटल काम कितना आएगा, N is equals to five plus ten कर देते हैं, कितना हो रहा है, हम्म, ये यहां से कर लो, वन बाय टेन प्लस यहाँ पे आ गया ट्वेंटी एलसीएम, तो फोर में से वन गया, three by twenty is equals to one, तो एन कितना हो जाएगा, two, five by twenty equals to one, तो नंबर ऑफ डेज कितना आ गया, फोर। तो ये था ये वाला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में आंसर आएगा फोर, ठीक है, N is equals to four days. इस तरीके से अगर आप यहां से लिखना चालू करेंगे you will get answers very quickly, ठीक है। तो answer is seven, sorry not seven, answer is four. आगे बढ़ा जाए, इसी तरीके से आप लिख के सॉल्व करो, गलत नहीं होगा। और टाइम की चिंता मत करो, यहां से यहां लिखने में आपको कुछ सेकंड्स लगेंगे इस क्वेश्चन को एक्चुअल में सॉल्व करने में, maximum thirty seconds, not more than that. बना सकते हैं इन क्वेश्चंस को कई तरीके से, एक परसेंटेज मेथड से भी बनता है, बट पढ़ना ही नहीं है, एक ही तरीका जानो और खुश रहो। चलो आगे बढ़ते हैं, देख लीजिए इसको, फिर आगे बढ़ेंगे। ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन ट्राई कीजिए। क्या कह रहा है, एक्स नंबर ऑफ मेन जो है किसी काम को 30 दिन में खत्म कर रहे हैं, ठीक है। अगर 6 और आदमी जुड़ गए तो काम जो है 10 दिन कम में खत्म हो जाएगा। एक्स नंबर ऑफ मेन जो है किसी काम को 30 दिन में फिनिश कर रहे थे, अगर 6 आदमी और लग गए तो काम 10 दिन पहले खत्म हो जाएगा। तो बताइए original number of men X की वैल्यू कितनी है, एक्स की वैल्यू कितनी है, ये आपको बताना है। करो उसको ट्राई, जैसा बताया वैसे ही सॉल्व करो। X number of men, X की वैल्यू बतानी है मुझे। 11, ओमकार का आंसर आया है 11। देखो क्या हो रहा है, एक्स आदमी मिलके X number of men 30 days में टोटल वर्क डब्ल्यू कर रहे थे। ध्यान से देखना, इसमें दो पैरामीटर्स हैं, क्योंकि इसमें जो है दो पैरामीटर्स हैं। एक्स नंबर ऑफ मेन 30 दिन में डब्ल्यू काम कर रहे हैं, ठीक। तो बताइए मेरे को एक्स नंबर ऑफ मेन एक दिन में कितना काम करेंगे, W by 30। X number of men एक दिन में कितना काम करेंगे, डब्ल्यू बाय 30। तो एक आदमी एक दिन में कितना काम करेगा, W by 30 into X. ये समझ में आया? एक आदमी का एक दिन का काम मैंने निकाल लिया, कितना, डब्ल्यू थर्टी इंटू एक्स। ये एक्स मैन का था डब्ल्यू बाय थर्टी, तो एक आदमी का कितना आएगा, W by thirty divide by X. हम्म, अब क्या होगा इसमें, आपको बोला है कि अगर 6 और आदमी जुड़ गए, 6 और आदमी मतलब एक्स प्लस फोर मेन एक दिन में कितना काम करेंगे, छह, चार आदमी और, सॉरी छह आदमी और जुड़ गए ना, X plus six. Originally X numbers थे, एक्स आदमी एक दिन में इतना काम कर रहा था, एक आदमी एक दिन में इतना काम किया, तो एक्स प्लस सिक्स आदमी एक दिन में कितना काम करेंगे, X plus six into W upon thirty X, X plus six into W upon thirty x. ये चीज़ क्लियर हुई कि नहीं हुई? एक्स आदमी तीस दिन में डब्ल्यू काम, एक्स आदमी एक दिन में डब्ल्यू बाय थर्टी काम, एक आदमी एक दिन में डब्ल्यू बाय थर्टी एक्स काम, एक्स प्लस सिक्स आदमी एक दिन में इतना काम। अब आपको पता है कि भाई नंबर ऑफ डेज का क्या बोला है इसने कि if there were six more men the काम would be finished in ten days less. पहले तीस दिन में हो रहा था, अब दस दिन कम लगेंगे, मतलब क्या हुआ, twenty into number of days into equation x plus six into W upon thirty x is equals to total work W. ये कैंसिल हो गया, क्या आ गया twenty x plus one twenty is equals to thirty x, ये इधर आ गया twelve is equals to, sorry one twenty is equals to ten x, x is equals to बारह। मतलब ट्वेल्व जो था आपका ओरिजिनली बारह आदमी जो है तीस दिन में काम खत्म कर रहे थे, अगर आपने छह आदमी बढ़ा दिया, मतलब अगर आपने अट्ठारह आदमी ले लिए तो काम बीस दिन में खत्म हो जाएगा। आंसर इज ट्वेल्व, सी। गुड, काफी लोगों का ट्वेल्व आंसर आया था, x is equals to twelve. मैं यही बता रहा हूं आपको कि अगर एग्जाम में सॉल्व करोगे तो आपकी इक्वेशन यहां से चालू होगी, बट क्योंकि फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो लिख के सॉल्व करेंगे। देख लो एक बार, फिर आगे बढ़ता हूं, अगले क्वेश्चन पे आएंगे। बस इसी तरीके से वो इंफॉर्मेशन को बदलेगा आपके क्वेश्चन में, और कुछ नहीं बदलेगा, तरीका यही का यही रहेगा, बस इंफॉर्मेशन को चेंज करेगा वो। ये देखो, ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो इस क्वेश्चन को, क्या कहता है। इस बार फिर वॉल बन रही है। विशु ने गुड आफ्टरनून बोला है। गुड आफ्टरनून विशु, और टाइम पे आया करो, तुम एक घंटा लेट ज्वाइन किए हो। पढ़िए एक बार इस क्वेश्चन को, क्या कह रहा है। एक कॉन्ट्रैक्टर जो है उसने कॉन्ट्रैक्ट लिया कि भैया पचास दिन में एक वॉल बना दूंगा। कॉन्ट्रैक्टर ने क्या बोला कि पचास दिन में वॉल बना दूंगा। उसने पचास आदमियों को रखा, बट वो देखा पच्चीस दिन के बाद कि काम का सिर्फ फोर्टी परसेंट ही हुआ है। ठीक है, पचास दिन में उसको वॉल कंप्लीट करना था, उसने पचास आदमियों को काम पे रखा, पर पच्चीस दिन बाद क्या देख रहा है कि सिर्फ चालीस परसेंट काम हुआ है। तो ये बोल रहा है कि how many more men needed to employed, और कितना आदमी उसको रखना पड़ेगा काम को पचास दिन में ही कंप्लीट करने के लिए। This is the question.
This is the question कि आपको 50 दिन में ही काम खत्म करना है तो आपको और कितने आदमी रखने पड़ेंगे। तो देखिए सिंपल है question, he employs 50 people for the same. कहने का मतलब क्या है, यहां ध्यान दो, 50 पीपल 25 दिन में कितना काम कर रहे हैं, 40%, मतलब 40 बाय 100 इंटू डब्ल्यू। ये चीज समझ में आया क्वेश्चन जो लिखा है मैंने? हम्म। समझ में आया क्वेश्चन क्या लिखा है मैंने कि 50 आदमी उसने रखा काम के लिए, 25 दिन बाद क्या देख रहा है कि भाई सिर्फ 40% ही वर्क हुआ है, मतलब ये कितना हो गया, कैंसिल आउट हो गए, ये हो जाता है टू बाय फाइव डब्ल्यू, इतना वर्क हुआ है 50 आदमी 25 दिन में। इससे क्या इक्वेशन निकल के आ रही है, इससे इक्वेशन निकल के आ रही है कि 50 पीपल एक दिन में कितना काम करेंगे, two W by twenty five into five. 50 आदमी एक दिन में इतना काम करेंगे, तो एक आदमी एक दिन में कितना काम करेगा, हम्म, two W by twenty five into five into fifty. ये चीज इंपॉर्टेंट है, एक आदमी का एक दिन का काम, एक आदमी का एक दिन का काम कितना हुआ, two W upon twenty five into five into fifty. Unitary method यही बोलता है कि 50 आदमी 25 दिन में इतना काम कर रहे थे, 50 आदमी एक दिन में इतना काम करेंगे और एक आदमी एक दिन में इतना काम करेगा। ठीक है, ये तो एक आदमी का एक दिन का काम आ गया। अब क्या हुआ, ध्यान से सुनिए, यहां पर ध्यान से सुनिए क्या हो रहा है कि 25 दिन तो बीत गए, ठीक, 25 दिन में 40% काम हो गया। अब बचे हुए 25 दिन में उसको कितना एक्स्ट्रा आदमी रखना पड़ेगा, तो मान लेते हैं, यहां सॉल्व कर रहा हूं, let number of extra person, कितने एक्स्ट्रा पर्सन हो रहे हैं, एक्स। एक आदमी एक दिन में इतना काम कर रहा है, पहले से 50 लोग थे, ठीक, तो 50 प्लस एक्स हो जाएंगे, 50 प्लस एक्स आदमी एक दिन में कितना काम करेंगे, 50 प्लस एक्स लोग। यहां पर क्या होगा, 50 प्लस एक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा, मतलब 2 into fifty plus x into W divided by कहाँ गया, 25 इंटू फाइव इंटू फिफ्टी। ये हुआ 50 प्लस एक्स आदमी का एक दिन का काम, 50 प्लस एक्स आदमी का एक दिन का काम।
ठीक, अब देखो क्या हो रहा है, दिन कितने बचे हैं काम खत्म करने के लिए, 25 दिन ही बचे हैं, क्योंकि 50 दिन का टारगेट था, तो नंबर ऑफ डेज कितना हो जाएगा, 25। पचास, पचास प्लस एक्स आदमी का एक दिन का काम कितना होगा, two into fifty plus X W divided by twenty five into five into fifty. इतने दिन में ये लोग कितना काम करेंगे, कितना काम करेंगे, 40% काम हो चुका है, तो बचेगा कितना, 60% काम, मतलब सिक्सटी डब्ल्यू बाय हंड्रेड। ये आया इक्वेशन। क्या ये समझ में आया आपको? अब तो निकल जाएगा एक्स का वैल्यू, अब तो एक्स की वैल्यू निकल जाएगी। जरूरी था ये समझना कि क्या है ये इक्वेशन। हम्म, ये 25 इससे कैंसिल हो जाएगा, और क्या हो रहा है, ये 0 इससे गया, ये 0 इससे गया, क्या बनेगा एंड में, two into fifty plus X is equals to, यहाँ से क्या रहेगा आपका, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव इंटू सिक्स कितना होता है, हम्म, वन फिफ्टी, तो कितना आ गया, hundred plus two X is equals to one fifty, तो एक्स इज इक्वल्स टू कितना है, फिफ्टी बाय टू, मतलब 25। देखना सही तो किया है मैंने, कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक तो नहीं है। 25 आना चाहिए answer, answer should be 25। एक बार देख लीजिए कोई ऑप्शन मैच कर रहा है, ऑप्शन तो है ही नहीं, चलो ये भी अच्छा है। जल्दी से चेक करके बताओ, answer should be 25, answer should be 25। ये क्वेश्चन इस तरीके से बनेगा। आ रहा है नहीं आ रहा है आंसर 25? हम्म, चेक कर दें क्या एक बार, two into fifty plus X divide by this, twenty five इधर से गया, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव से वन फिफ्टी, यही होना चाहिए, देख लो, आंसर शुड बी दिस। तो यहाँ से मैंने चालू किया था, 50 आदमी 25 दिन में टू डब्ल्यू बाय फाइव काम कर रहे हैं, 50 आदमी एक दिन में इतना काम करेंगे, एक आदमी एक दिन में इतना काम करेगा, ठीक। और फिर 50 प्लस एक्स एम्प्लॉयज जो है वो एक दिन में इतना काम करेंगे, तो 25 दिन में 60% काम करना है, क्योंकि 25 दिन में 40% काम हो चुका था। तो आंसर आएगा इसका 25। आई होप ये क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। क्वेश्चन का लेवल थोड़ा थोड़ा बढ़ते जाएगा धीरे धीरे। यस और नो? हम्म, यस और नो कुछ बताइए। चलो इस वाले सवाल को देखो, इस वाले क्वेश्चन को देखो, छोड़ दीजिए उस क्वेश्चन को, वो क्वेश्चन गया। इस क्वेश्चन में अगर डाउट होगा तो सेशन खत्म होने के बाद एक बार फिर से उस क्लिप को देख लेना जाकर यूट्यूब पे। यहाँ ध्यान दो, इस वाले क्वेश्चन को पढ़ो क्या कह रहा है। अरे क्वेश्चन का लेवल धीरे से टफ होगा बट तरीका मैं वही रखूंगा, मैं आपको जो बोला था शुरू में कि एक मेथड सिखाऊंगा और सारे क्वेश्चन उसी मेथड से सॉल्व करूंगा ताकि तुम्हारा कॉन्फिडेंस डेवलप हो उस क्वेश्चन पे या उस मेथड पे। तुम्हारा कॉन्फिडेंस डेवलप होना ज़रूरी है क्योंकि exam तुमको फेस करना है। हम्म। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, आठ आदमी मिलके बारह दिन में कोई काम कर रहे हैं। यहां ध्यान दीजिए क्योंकि इसमें दो लोग एक साथ काम करेंगे अलग अलग उसके, ये थोड़ा अलग है क्वेश्चन। आठ आदमी बारह दिन में कितना वर्क कर रहे हैं, डब्ल्यू, मतलब आठ आदमी एक दिन में कितना वर्क करेंगे, डब्ल्यू बाय ट्वेल्व। तो एक आदमी एक दिन में कितना वर्क करेगा, W by twelve into eight. ये पहला डेटा आ गया, ठीक है, ये पहला डेटा आ गया कि भैया एक आदमी एक दिन में इतना काम कर रहा है। अब और आगे बढ़ता हूं, और आगे बढ़ता हूं। While twenty women can do it in ten days, मतलब ट्वेंटी वुमेन कितने दिन में, दस दिन में सेम काम कर रही है। सेम काम क्या है, डब्ल्यू। तो बीस वुमेन एक दिन में कितना काम करेंगे, डब्ल्यू बाय टेन। तो एक वुमेन एक दिन में कितना काम करेगी, W by twenty into ten. ये मैंने एक एक दिन का वर्क निकाल लिया। आ, सबका आंसर फाइव डेज आ रहा है, गुड गुड। एक आदमी एक दिन में इतना काम कर रहा है, एक औरत एक दिन में इतना काम कर रही है, ठीक। क्वेश्चन में क्या पूछा है, नंबर ऑफ डेज, क्या मान लूं, एन। देखिए डायरेक्ट इक्वेशन लिख रहा हूं मैं, एन आ गया नंबर ऑफ डेज, ठीक है, नंबर ऑफ डेज इनटू क्या कर रहा है, बारह आदमी और पंद्रह वुमेन से काम करवा रहा है। बारह आदमी, एक आदमी का एक दिन का वर्क कितना है, इतना, तो बारह आदमी का एक दिन का वर्क कितना होगा, समझ में आया ये चीज? ये बारह मेन का कंट्रीब्यूशन है, एक मेन का कितना था, W by twelve into eight, तो बारह आदमी का क्या होगा, बारह इंटू दिस थिंग प्लस कितने वुमेन काम कर रहे हैं, बारह वुमेन एंड पंद्रह वुमेन, बारह मेन एंड पंद्रह वुमेन, पंद्रह वुमेन का कितना आएगा, twelve into W by twenty into ten. This should be equal to total work, this should be equal to total work. हो गया कहानी। अब क्या करना है, ये सब कैंसिल हो गया, ये तो इसी से कट गया, तो n into one by eight plus, इसको कैंसिल करते हैं तो थ्री बाय टू, मतलब three by forty is equals to one. तो n कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर्टी और फाइव प्लस थ्री हो जाएगा एट, यही होगा ना, हाँ वन। तो n is equals to forty by eight, मतलब पाँच दिन में वो लोग काम खत्म करेंगे। ऑप्शन नंबर सी, पाँच दिन में they will do their work, option number C. Clear हुआ मेथड, तरीका क्लियर? आपको बस ये लिखना है, जिस दिन आप ये लिख दिए उसके बाद तो क्या ही करना है, नंबर ऑफ डेज से मल्टीप्लाई करना है सिर्फ, वो कितना भी कॉम्बिनेशन ले ले। देख लीजिए इस क्वेश्चन को, वो कोई भी कॉम्बिनेशन ले, you can solve it. Question किसी भी फॉर्म में आए, मेथड मेरा यही रहेगा। और ये कॉन्फिडेंस डेवलप करना है आपको कि कोई भी क्वेश्चन पूछ लो time and work से, मैं बना लूंगा अपने से। क्या जो मेथड मैंने सिखाया, तुरंत मेरे को बताइए रिप्लाई करके, क्या जो मेथड मैंने समझाया आपको शुरू से, क्या उस पर कॉन्फिडेंस आ रहा है अब? यस और नो, जल्दी से लिख के बताओ, क्या कॉन्फिडेंस आ रहा है अब कि इस तरीके से यूनिटरी मेथड से सारे सवाल बन सकते हैं? यस और नो, ये लिख के बताइए। कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, अप्रोच पता रहना चाहिए, कैसा भी सवाल आए। अब मैं सवाल क्योंकि मैं कोई शॉर्टकट याद नहीं कर रहा तो मुझे कंडीशन याद करने की जरूरत नहीं है। अगर शॉर्टकट आपको कीज बताता मैं फॉर्मूले, तो हर एक टाइप के एक एक फॉर्मूले बनते और फिर तुम्हें टेंशन होता है एग्जाम में कि कहीं भूल गए तो। भाई भूलने का टेंशन किसको रहता है? भूलने का टेंशन उसको रहता है जो कुछ याद करके जाता है। हम याद करके थोड़ी जा रहे हैं, ये तो फॉर्मूला हम इंटरनलाइज कर लिए हैं, इसमें भूलने का क्या है इसमें। चलो आगे बढ़ते हैं। ये क्या कह रहा है, कितने क्वेश्चंस बचे हैं और काफी है, कहाँ गया? हाँ चलो ये वाला बनाओ, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, इसको सॉल्व कीजिए।
सॉल्व करिए इसको। राजू, विक्की और टिंकू की स्टोरी है ये। क्या कह रहा है कि राजू जो है कोई काम दस दिन में करता है, विक्की जो है बारह दिन में करता है और टिंकू जो है वो पंद्रह दिन में करता है। इन लोगों ने मिलके काम चालू किया, देखो मिलके काम चालू किया, राजू जो है दो दिन में चला गया, राजू दो दिन काम किया फिर चला गया। विक्की जो है काम खत्म होने के तीन दिन पहले चला गया। तो आपको बताना है कि कितने दिनों में काम खत्म होगा। इसमें तीनों एक साथ पूरा काम नहीं कर रहे, राजू दो दिन बाद भाग जा रहा है और विक्की तीन दिन पहले भाग जा रहा है काम खत्म होने के। एक अकेला टिंकू जो है वो पूरा एंड तक वर्क कर रहा है। तो बताइए कितने दिन में काम खत्म होगा, कितने दिन में they will do the work. करूं मैं सॉल्व इसको? हम्म, देखो अब पूरा नहीं लिख रहा, डायरेक्ट लिख रहा हूं। राजू का एक दिन का काम कितना होगा? राजू के एक दिन का काम डब्ल्यू बाय टेन, विक्की के एक दिन का काम, थोड़ा तो मुझे लिबर्टी मिलना चाहिए, इतने देर से पूरा लिख रहे हैं, अब तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं direct W by ten, W by twelve. और क्या है टिंकू, टिंकू के एक दिन का काम कितना है डब्ल्यू बाय फिफ्टीन। ये तीन चीजें मैंने लिख ली, किसी ने कमेंट किया है, देखते हैं आंसर है क्या। निक ने कहा है कि भाई सिक्स डेज आ रहे हैं, हम्म, देखते हैं कितना आ रहा है। राजू के एक दिन का काम, विक्की के एक दिन का काम और टिंकू के एक दिन का काम, ये क्लियर है, इसमें किसी को डाउट नहीं है। अब देखो क्या हो रहा है, राजू दो ही दिन काम करेगा, मतलब two into W by ten, this is Raju's contribution. उस काम में राजू का कंट्रीब्यूशन कितना है, two into W by ten plus, आगे देखते हैं, विक्की काम खत्म होने के तीन दिन पहले चले जा रहा है, तो मैं ये मान लेता हूं लेट टाइम रिक्वायर्ड या time taken is N, N number of days लग रहे हैं। तो ये तो राजू का काम था, विक्की का क्या हुआ, तीन दिन पहले चला गया, मतलब वो एन माइनस थ्री डेज काम किया। क्लियर है ये चीज क्या लिखा है मैंने? ये राजू दो दिन काम किया तो two into W by ten, Vicky ने तीन दिन पहले चला गया काम होने के, तो काम चला एन नंबर ऑफ डेज, तो एन माइनस थ्री डेज काम किया विक्की, और टिंकू कितना दिन काम किया, टिंकू तो पूरा एन नंबर ऑफ डेज काम किया, W by fifteen, this is equal to total work.
ये था आपका सवाल। This is equal to total work. तो ये क्या हो जाएगा, डब्ल्यू डब्ल्यू एंड डब्ल्यू तो इससे कैंसिल हो गए, कितना आया टू बाय टेन को लिख देता हूँ one by five plus N by twelve minus three by twelve कितना हो जाएगा one by four plus N by fifteen is equals to one. ठीक, इतना आ गया। एन बाय ट्वेल्व और एन बाय फिफ्टीन कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा twenty seven N by twelve into fifteen. ठीक, one by five minus one by four कितना आता है, फोर में से फाइव गया, minus one by twenty is equals to one plus one by twenty, इतना कुछ आएगा, यही आएगा ना, चेक कर लो। माइनस वन बाय ट्वेंटी तो उतना ही हो जाएगा। तो फाइनली कितना आ रहा है इसको सॉल्व करने के बाद, इसको हटा दो तो छोड़ो, सॉल्व करने के बाद फाइनली कितना आएगा, एन की वैल्यू आएगी twenty one by twenty into twelve into fifteen divided by twenty seven, ये आ जाएगा। इसको सॉल्व कर लेना, ये आएगा, इसको सॉल्व कर लीजिएगा। ओहो नहीं ठीक तो है, क्या हो गया, किसी ने लिखा है मुझे sir it is done two days after work is completed. नहीं नहीं, Raju leaves after two days and Vicky leaves three days before the work is completed. ठीक तो लिखा हूं मैं, एन माइनस थ्री, ठीक तो है। ये क्या हो जाएगा, देखो ये कटेगा सेवन से, आ, हाँ या थ्री से ही काट लो, ये कटेगा थ्री से, सेवन और नाइन, ठीक, और ये नाइन किससे गया, ये गया थ्री से फोर, वन से फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, आंसर आना चाहिए सेवन डेज। उसको सॉल्व करोगे तो सेवन डेज आएगा, बताना तो साथ ही आ रहा है आंसर, आंसर आएगा सेवन डेज। इसको कैंसिल करोगे सब कुछ तो ये सेवन आ गया, ये नाइन आ गया, ये थ्री फोर से गया, ये फाइव से गया, फाइव फोर से ट्वेंटी, फाइनल आंसर सेवन डेज आ रहा है ना सेवन। एक बार सॉल्व कर लीजिएगा। हाँ, नफीस ने कहा कि yes sir seven days is the final answer. ये क्वेश्चन इस तरीके से बनेगा, देख लो आगे कैलकुलेशन है। सेवन आ गया, गुड, ठीक है, सही है सेवन, ठीक है, चला गया।
क्लियर हो रहा है कंसेप्ट? मज़ा आ रहा है क्लास में? मज़ा तब आता है जब समझ में आता है। हम्म, तो मैं सवाल दोनों तरीके से पूछ सकता हूँ कि समझ में आ रहा है या मज़ा आ रहा है, बात जवाब एक ही होगा दोनों का। हम्म। मतलब ये जो दो घंटा आप दे दिए बारह से दो, आज का दिन time and work फिनिश हो गया। अब अब time and work कहीं से पढ़ना नहीं है, बस कुछ सवाल बना लेने ताकि प्रैक्टिस और हो जाए। पूछ ले वो क्वेश्चन जैसे भी पूछना है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन भी ठीक ठाक है, इसको भी देख लेते हैं। देखिए इस क्वेश्चन को, ये वाला भी अच्छा अलग कंसेप्ट है, ये भी है, ये वाला तो सिंपल है, इसको होमवर्क में दे देंगे, सिस्टर्न वाले क्वेश्चंस बाद में। चलो बनाओ इसको, कहाँ गया? हम्म, ये वाला क्वेश्चन बनाइए। कुछ क्वेश्चंस आपको होमवर्क दे दूंगा, आप इसमें से सॉल्व कर लेना शीट में से। बनाइए इसको। शंभू एंड कालू, इन लोगों का कुछ डेटा गिवन है, अब बताना है दोनों मिलके कितने दिन में काम करेंगे। लो यार क्या करना है। शंभू जो है, शंभू आठ दिन में कितना काम कर रहा है? डब्ल्यू वर्क नहीं कर रहा है, शंभू जो है आधा काम कर रहा है, मतलब डब्ल्यू बाय टू। तो इसके एक दिन का वर्क कितना हो गया? शंभू के एक दिन का वर्क कितना होगा? डब्ल्यू बाय सिक्सटीन। ये ध्यान रखना है, शंभू के एक दिन का वर्क होगा डब्ल्यू बाय सिक्सटीन। और कालू कितना कर रहा है काम? कालू जो है छह दिन में कितना वर्क कर रहा है? वन थर्ड, मतलब डब्ल्यू बाय थ्री। तो कालू का एक दिन का वर्क कितना है? डब्ल्यू बाय एटीन। कालू के आ, एक दिन का काम है डब्ल्यू बाय एटीन। अब वही कहानी, मिल के काम करेंगे तो कितने दिन में काम होगा? लो N into W by sixteen plus W by eighteen into W, W W सब cancel, N is equals to eighteen into sixteen divided by eighteen plus sixteen कितना आएगा? थर्टी टू आएगा, थर्टी टू आ गया आंसर। इतना लिख के भी मैं एक मिनट के अंदर ये क्वेश्चन सॉल्व कर ले रहा हूं, इतना लिख के भी ये क्वेश्चन एक मिनट के अंदर सॉल्व हो जा रहा है। अब क्या करना है? कुछ नहीं करना, ये कर दो नाइन आ जाएगा, ये कितना आएगा? टू से अगर इसको वो किए तो एटीन प्लस सिक्सटीन है ना, थर्टी फोर आना चाहिए, not thirty two, sorry it should be thirty four, it should be thirty four not thirty two. तो ये कितना आ जाएगा? सेवनटीन, मतलब sixteen into nine by seventeen, nine six ज़ा फिफ्टी फोर, फोर वन ऊपर, वन फोर्टी फोर बाय सेवनटीन, कुछ है? Option number D, one forty four by seventeen, option number D. Nafees का सही आया था, गुड।
One forty four by seventeen. तो इसी तरीके से आपको इन सवालों को सॉल्व करना है। Sixteen into nine by seventeen. देख लीजिए इसको, मेरे हिसाब से अब सबसे बनने लगा होगा। आगे बढ़ूँगा फिर मैं, फिर आगे बढ़ा जाएगा। क्लियर है? ठीक। ये एक अच्छा सवाल है, ये एक अच्छा सवाल है, सॉल्व करके देखिए इसको। Is a good nice question. One forty four by seventeen आ रहा था, ठीक। इस क्वेश्चन को सॉल्व करके देखिए, ये भी एक अच्छा सवाल है। इस क्वेश्चन को एक बार देखो सॉल्व करके। देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन को। मनोज जो है take twice as much as time as Anjay. Anjay के कंपैरिजन में मनोज जो है वो ट्वाइस टाइम ले रहा है, ठीक है, और थ्राइस टाइम ले रहा है विजय के कंपैरिजन में किसी काम को कंप्लीट करने में। एक अच्छा क्वेश्चन है, इस कंसेप्ट को समझिएगा। मनोज जो है ट्वाइस टाइम ले रहा है अंजय के कंपैरिजन में कोई काम करने में, और थ्राइस टाइम ले रहा है विजय के कंपैरिजन में कोई काम करने के लिए। अगर ये मिल के काम करते हैं तो एक ही दिन में काम खत्म हो जाएगा। तो what is the time taken by Manoj? Manoj को इंडिविजुअली कितना समय लग रहा है? ये एक अलग टाइप का क्वेश्चन है, देखिए इसको समझते हैं क्या कह रहा है। मनोज, अंजय और विजय किसी का मेरे को टाइम दिया नहीं है, तो मैं ले लेता हूं मनोज को, ठीक है, एक्स डेज लग रहे हैं डब्ल्यू वर्क करने में। मनोज को एक्स नंबर ऑफ डेज लग रहे हैं डब्ल्यू वर्क करने में। ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन पे, मनोज को एक्स नंबर ऑफ डेज लग रहे हैं, तो अंजय को कितना डेज लगेगा बताओ? अंजय को कितना डेज लगेगा डब्ल्यू वर्क खत्म करने में? जल्दी से मुझे लिख के बताइए, अंजय को कितना डेज लगेगा? क्योंकि मनोज जो है ट्वाइस टाइम ले रहा है अंजय के कंपैरिजन में, तो अंजय को कितना दिन लगेगा अगर Manoj X number of days ले रहा है तो? हम्म, if Manoj is taking X number of days तो अंजय को कितना लगेगा? क्या कोई लिख के बता सकता है? <clears throat> हम्म, एग्जैक्टली एक्स बाय टू।
क्यों एक्स बाय टू? अंजय जितना दिन ले रहा है मनोज उसका ट्वाइस ले रहा है, twice of x by two कितना आता है? एक्स। तो ये हो गई अंजय की कहानी। और विजय को कितना दिन लगेगा फिर? विजय को कितना दिन लगेगा बताओ लिख के। विजय, विजय को कितना दिन लगेगा? अगर मनोज एक्स डेज ले रहा है तो विजय कितना दिन लेगा? विजय लेगा x by three days, same W work करने के लिए। ये हो गया। तो लिख दो यहां पर मनोज के एक दिन का वर्क कितना आया था? डब्ल्यू बाय एक्स, ठीक है। और अंजय का वन डे का वर्क कितना आया था? टू डब्ल्यू बाय एक्स। और विजय के एक दिन का वर्क कितना आया था? थ्री डब्ल्यू बाय एक्स। तीनों अगर मिलके काम करते हैं, W by X plus two W by X plus three W by X, कितना दिन लगेगा? एक ही दिन लगेगा काम खत्म करने में। डब्ल्यू सब कैंसिल हो गया, one plus two plus three कितना हो गया? Six by X is equals to one. तो एक्स की वैल्यू आ गई सिक्स डेज, एक्स की वैल्यू आ गई सिक्स डेज। क्लियर है ये चीज? अब एग्जामिनर कुछ भी पूछ दे हम बता देंगे, हमें कोई डाउट नहीं है अब इसमें। मनोज को लग रहा है भाई छह दिन काम करने में, अंजय को लग रहा है सिक्स बाय टू मतलब तीन दिन काम करने में, और विजय को लग रहा है दो दिन काम करने में अकेले। ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं। मान लो एग्जामिनर मनोज का नहीं पूछता, मनोज बोलता है कि बता, ये पूछता है एग्जामिनर कि विजय को कितना समय लग रहा है सॉल्व करने में, तो आप क्या करोगे? एक्स बाय थ्री मतलब दो दिन में काम हो जा रहा है। ये क्वेश्चन थोड़ा अलग टाइप का था, देख लीजिए इसको, X, X by two and X by three. अपना टाइम लीजिए और एक बार इसको देख लीजिए इस क्वेश्चन को, then we will move forward. ठीक है, यहां तक के आगे बढ़े। ये क्वेश्चन भी अच्छा है सॉल्व करना। तीन डेटा दिया है इसमें, सॉल्व करना है इसको कि आदमी का नंबर अलग है, दिन कितना काम कर रहे हैं अलग है, और उस दिन में कितना घंटे काम कर रहे हैं वो भी अलग है। तो ये आपको बताना है। सॉल्व करिए इसको, एक बार इसको सॉल्व करके देखो क्या होता है, अदरवाइज मैं सॉल्व कर दूंगा। ट्राई कीजिए एक बार।
जल्दी से एक बार ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को। शुभम ने कहा है कि सर ट्वेंटी डेज आ रहा है आंसर, ठीक है, लेट अस चेक, एक बार इसको चेक करते हैं कि कितना आ रहा है। एक ही का आंसर आया है अभी तक के। हाँ, तीस आदमी सोलह दिन पांच घंटे काम कर रहे हैं हर दिन, ठीक है, फाइव आवर्स, कितना काम हो रहा है? डब्ल्यू वर्क। ध्यान से देखिएगा, तीस आदमी सोलह दिन पांच घंटा काम कर रहे हैं तो डब्ल्यू वर्क हो रहा है। आवर्स को इधर भी लिख सकते हो, सोलह को उधर भी लिख सकते हो, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन ही करना है एंड में। तो तीस आदमी सोलह दिन अगर एक ही घंटा काम किए तो कितना हो जाएगा? डब्ल्यू बाय फाइव। अगर तीस आदमी सोलह दिन तक काम करते हैं पर एक ही घंटा, तो कितना वर्क कंप्लीट होगा? W by five. तीस आदमी एक दिन एक घंटा काम करेंगे तो कितना आ जाएगा? W by five into sixteen. और एक आदमी एक दिन एक घंटा काम करेगा तो कितना हो जाएगा? W by five into sixteen into thirty. ये ज़रूरी डेटा है, ये आप डायरेक्ट लिख सकते हैं एग्जाम में, नो नीड टू राइट पूरा, ये समझाने के लिए लिखा है, आप डायरेक्ट ये लिखना W by five into sixteen into thirty, ये हो गया, ठीक है। अब क्या बोला है, how many days will twenty men working six hours a day. ठीक है, अगर बीस आदमी छह घंटे काम करते हैं, बीस आदमी एक दिन छह घंटा अगर काम करते हैं तो कितना काम होगा? W इंटू बीस आदमी इंटू छः डिवाइडेड बाय फाइव इंटू सोलह इंटू थर्टी। अब क्या करना है, हो गया, अब सॉल्व कर दो। Let number of days भी एन, एक दिन का काम मिल गया, एन है नंबर ऑफ डेज, कितना होगा? W into twenty into six, five into sixteen into thirty, this is equal to W. तो डब्ल्यू डब्ल्यू कैंसिल हो गया, ये जीरो इससे गया, ठीक, और ये गया थ्री, टू से टू टू ज़ा फोर, सिक्सटीन भी चला गया, एन की वैल्यू फाइव आ रही है यार, फाइव तो नहीं है, कहीं तो कुछ गड़बड़ किया है मैंने। ट्वेंटी इंटू कितने आवर्स है, सिक्स आवर्स है ना, ट्वेंटी मैन वन डे, तो W into twenty into six, five into sixteen into thirty, कहीं पे कैलकुलेशन मिस्टेक हुई है, इसको देख लेते हैं एक बार। तीस आदमी सोलह दिन पाँच घंटा, ये आ गया तीस आदमी पाँच इंटू सोलह, यहाँ तक तो ठीक है, ठीक है। अब क्या हो रहा है, how many days will twenty men working six hours a day, twenty men working six hours a day, ये भी ठीक है। नंबर ऑफ डेज इतना है, यहाँ तक भी ठीक है। एक मिनट इसको ठीक कर लेते हैं, हाँ एक बार फिर से लिख लेता हूँ, N into W into twenty into six divided by five into sixteen into thirty, this is equal to W. ये आ रहा है डब्ल्यू एंड डब्ल्यू कैंसिल, ये इससे कैंसिल हो गया, ठीक, ये गया थ्री वन से, ये गया टू से, अच्छा ठीक है समझ गया गलती कहाँ है। N is equals to five into sixteen divided by four, ऐसा आ जाएगा। तो ये इससे गया, सिक्स नहीं था वो सिक्सटीन था, फोर से तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी इज द आंसर। ठीक है, जगह पे मैं इसको सिक्स समझ लिया था, सिक्सटीन है, ठीक है, फाइव इंटू फोर आएगा आंसर, तो ट्वेंटी नंबर ऑफ डेज। देख लीजिए इसको, ये भी सिंपल क्वेश्चन था, बस इसमें क्या है कि एक आवर का कंसेप्ट नया आ गया था, तो आपको कुछ नहीं करना, बस एक कॉलम उसका भी बना दो। बीस आदमी छः घंटा एक दिन में इतना काम कर रहे हैं, तो नंबर ऑफ डेज हो गया एन, और फिर इसको सॉल्व कर लीजिए, आंसर ट्वेंटी आएगा, आंसर विल बी ट्वेंटी। देख लो जल्दी से, जल्दी से एक बार देख लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। कितने सवाल बना लिए आज हम लोग, एक बार काउंट करूं मैं, काफ़ी सारे क्वेश्चंस बनाए हैं। यहाँ से चालू किए थे ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह क्वेश्चंस हमने बना लिए हैं अभी तक के। कितने देर में सेशन चालू हुए हुआ है डेढ़ घंटा, नाइन्टी मिनट्स में ट्वेल्व क्वेश्चन आपको समझाया भी हूँ और बना भी लिए हैं। स्पीड अच्छी खासी है हमारी। इस वाले को होमवर्क में डाल दो, इस वाले को होमवर्क में डाल दो, सेम कहानी है। पंद्रह आदमी दो सौ दस दिन में काम खत्म कर रहे थे, सौ दिन के बाद पंद्रह आदमी और ले आए, तो बताइए how many more days will it be required to solve या टू टू द वर्क। इस वाले क्वेश्चन को होमवर्क में डाल लो, ये भी सिंपल सवाल है, ठीक। Twenty four man working eight hours, eight hours वाला भी हम लोग देख चुके हैं। ये पाइप सिस्टर्न वाला आ गया, एक अच्छा क्वेश्चन देता हूँ, हाँ ये वाला बनाओ, चलो तो ये वाला क्वेश्चन बनाइए।
ये वाला क्वेश्चन एक बार बनाइए, सॉल्व दिस क्वेश्चन जल्दी से, सॉल्व दिस क्वेश्चन। ये शीट तुम्हें, ये जो पीपीटी है टेलीग्राम चैनल पे मैं डाल दूंगा अभी क्लास खत्म होने के बाद शाम तक के। क्या कह रहा है क्वेश्चन कि A can do a work in 18 days, तो ए का एक दिन का काम कितना है, डब्ल्यू बाय एटीन। अच्छा, बी का एक दिन का काम कितना होगा, डब्ल्यू बाय नाइन, और सी का एक दिन का काम डब्ल्यू बाय सिक्स। ये हो गया तीनों के एक एक दिन का काम। ये डायरेक्ट लिख लिया मैंने, ये मैंने डायरेक्ट लिख दिया। 4 आ रहा है कुछ लोगों का आंसर, देखते हैं। ए का एक दिन का काम, बी का एक दिन का काम और सी के एक दिन का काम। अच्छा, ए और बी मिलके काम स्टार्ट कर रहे हैं और सी जो है वो 2 दिन बाद आ रहा है, तो कितने दिन में काम खत्म होगा? तो आपको क्या समझना है इसमें कि ए और बी कितने दिन काम करेंगे, n number of days, N W by eighteen, ये किसका है, ए का काम, plus N W by nine, ये किसका है, बी का काम। पर सी कितना दिन काम करेगा, सी 2 दिन बाद आ रहा है, तो सी टोटल वर्क कितना करेगा, N minus two W by six, this should be equal to W. ये इक्वेशन बनेगी यहां पर, N W by eighteen, N W by nine, पर सी के लिए क्या है, एन माइनस टू, तो डब्ल्यू डब्ल्यू तो यहां से उड़ा देते हैं, क्या बन जाएगा, एटीन है ना, तो 18 यहाँ पे 2, तो ये हो जाएगा आपका three N by eighteen plus N by six is equals to one minus one by three, ये two by six one by three हो गया, यहाँ जाके प्लस हो जाएगा, यहाँ पे क्या बनेगा, 18 है ना, तो एलसीएम अगर ले लेंगे 18 और 6 का तो 18 आ जाएगा, तो यहाँ पे three three six N by eighteen is equals to four by three, यही आ रहा है, ये 1 से गया, 6 से गया, 6 6 चला गया, N is equals to 4 days, option number B, good, जिसका भी आंसर 4 आया था, ठीक है, जिसका भी आंसर 4 आया था। इसी तरीके से आप इसको सॉल्व करोगे, n is equals to 4 days, n is equals to 4 days, मतलब ए और बी चार चार दिन काम किए, सी जो है सिर्फ 2 दिन काम किया क्योंकि वो 2 दिन बाद आया था, ठीक, n is equals to 4 days। देख लीजिए इसको भी, लिख लो, मतलब तुम्हें खुश होना चाहिए। सीसैट के मतलब क्वांट के तीन टॉपिक खत्म होने जा रहे हैं तुम्हारा, number system, averages, time and work. क्या चाहते हैं अगला क्या टॉपिक उठाया जाए नेक्स्ट मंडे, मतलब नेक्स्ट वीक, फिर मंडे को मिलेंगे हम लोग। क्या टॉपिक उठाया जाए, एनी सजेशन क्वांट में से जो तुम्हें सबसे टफ लगता हो, जिसे मैं क्लास में सॉल्व करा दूं और दो घंटे बाद वो सबसे आसान हो जाए? I am asking for suggestion, लिखिए कमेंट में क्या पढ़ा जाए। और कमेंट में लिखना, मतलब ये लाइव वाले चैट में फिर मैं देख नहीं पाता सेशन खत्म होने के बाद, कमेंट में लिखते हो तो वो दिख जाता है, ईजिली विजिबल रहता है। तो ये सवाल तो हो गया, इसके बाद thank you आ गया, thank you में तो हमें कुछ नहीं करना। चलो सिस्टर्न वाले दो क्वेश्चन करते हैं। हम्म, ये वाला एक क्वेश्चन बनाते हैं, बनाइए तो ये एक अलग टाइप का क्वेश्चन है। एक सजेशन आया है मेरे पास, प्रॉफिट एंड लॉस। यार वो बहुत इजी टॉपिक है, प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है, बाद में सोचेंगे, अभी मत सोचने लगो, ठीक है। कमेंट में बता देना, मैं उसको बाद में देख पढ़ लूंगा। लाइव चैट में मत लिखिए, अभी सवाल बनाइए, अभी पूरा फोकस क्वेश्चन सॉल्व में होगा। ये वाला क्वेश्चन बनाओ, सिस्टर्न। सिस्टर्न का मतलब नहीं पता है तो सबसे इजी भाषा में बाल्टी या टंकी समझ लो, बात खत्म। बनाइए इसको, profit and sorry pipes and cistern. क्या कह रहा है, pipe A and B running together, दोनों मिलके एक सिस्टर्न को छह मिनट में भर ले रहे हैं, ठीक है। पाइप बी जो है वो पांच मिनट ज्यादा ले रहा है ए के कंपैरिजन में उस सिस्टर्न को फिल करने में, तो ए और बी इंडिविजुअली कितना समय लेंगे, दिस इज द क्वेश्चन, ठीक है। दिस इज द क्वेश्चन कि पाइप ए और बी मिलके छह मिनट में भर ले रहे हैं टंकी, पाइप बी को पांच मिनट ज्यादा लगेगा ए के कंपैरिजन में, तो आपको बताना है कि ए और बी कितना टाइम लेते हैं इसको सॉल्व करने में। बनाओ इसको, पाइप्स एंड सिस्टर्न के क्वेश्चन जल्दी से बनाइए, फिर इसको मैं सॉल्व करता हूँ। हम्म, हो गया। देखो क्या कह रहा है, ए और बी मिलके छह मिनट में भर रहे हैं, मेरे को नहीं पता, तो मैं लिख लेता हूं कि पाइप ए जो है, पाइप ए को एक्स मिनट लग रहे हैं पाइप ए को एक्स मिनट लग रहे हैं सिस्टर्न फिल करने में। सिस्टर्न फिल करना भी एक वर्क ही हुआ, तो मैं लिख दे रहा हूँ एक्स मिनट में डब्ल्यू काम कर रहा है। टंकी भरने को मैंने डब्ल्यू काम बोल दिया इस बार, मेरा काम फिक्स रहेगा डब्ल्यू, ठीक है, काम फिक्स रहेगा डब्ल्यू। पाइप ए को एक्स मिनट लग रहा है डब्ल्यू वर्क करने में, तो पाइप ए जो है एक मिनट में कितना काम करेगा, कितना फिल कर लेगा, डब्ल्यू बाय एक्स, ठीक है। पाइप ए जो है एक मिनट में डब्ल्यू बाय एक्स टंकी फिल कर देगा। अब आगे चलते हैं, पाइप बी का क्या कहानी है कि B takes five minute more than A, मतलब बी लेगा x plus five minutes same टंकी फिल करने में। तो हमारा पाइप बी एक मिनट में कितना वर्क कर रहा है, W upon X plus five. ये आ गया दोनों का, डेज में बात नहीं हो रही है इस बार, बात हो रहा है मिनट्स में, ठीक। W by X, W by X plus five, दोनों मिलके अगर काम करते हैं W by X plus W by X plus five, तो कितने मिनट में टंकी भर रहा है? ए और बी अगर एक साथ चल रहे हैं तो छह मिनट में, into six, this is equal to total work W. ये सब कैंसिल हो गया, वन आ गया वहां पर। यहां पे क्या बनेगा, ये हो जाएगा आपका x plus five, x plus five मतलब टू एक्स प्लस फाइव, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा x square plus five x is equal to one by six. ये आ गया। क्वाड्रेटिक क्या बनेगी इसके बाद, इसमें तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रहा है, प्रॉब्लम नहीं है, मल्टीप्लाई कर देते हैं। X square plus five x is equals to twelve x plus thirty, twelve x plus thirty, five six thirty होता है, ठीक। तो इक्वेशन क्या आ गई, x square minus seven x minus thirty equals to zero, ठीक है, x square minus seven x minus thirty equal to zero. तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, यहां पे लिख रहा हूं x square minus seven x minus thirty equal to zero, तो टेन थ्री से थर्टी होता है, तो x square minus ten x plus three x minus thirty equal to zero. तो इसको एक साथ क्लब कर देते हैं, इसको एक साथ कर देते हैं, यहां से एक्स निकाल लो, एक्स माइनस टेन, यहां से प्लस थ्री निकाल लो, ये क्या कर दिया, हाँ, तो x minus ten this is equal to zero, तो x plus three into x minus ten is equals to zero, तो x is equals to minus three और प्लस टेन मिनट, इसको हटा दो, टेन मिनट्स आ गया फाइनल आंसर। ए को लगेगा टेन मिनट्स फिल करने में और बी को कितना लग रहा था, यहां पे है ना, ए को लगेगा टेन मिनट्स फिल करने में, और बी को कितना लगेगा? टेन प्लस फाइव मतलब पंद्रह मिनट। तो ऑप्शन है कोई? Ten and fifteen, ten and fifteen, ठीक है। आंसर आया था, शुभम का आंसर आया था, तनु का आंसर आया था, गुड। टेन एंड फिफ्टीन देख लीजिए, बस नंबर ऑफ डेज की जगह यहाँ पर मिनट्स आ जा रहा है। टंकी फिल करने में डेज डेटा प्रैक्टिकल नहीं लगता। देख लो, ये लिख लो पाइप ए बी का, और फिर ये आपका क्वाड्रेटिक का सोल्यूशन है। एक आंसर नेगेटिव आ गया, नेगेटिव मिनट्स को नहीं लेना, पॉजिटिव आंसर टेन। सर ऑप्शन वाइज भी जा सकते थे, बिल्कुल ऑप्शन से भी चेक कर सकते हो, बट, आ, किसने बोला है ये? शुभम ने। बट शुभम ऐसा है ना कि मैं यहाँ पर आपको क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर रहा, ठीक है। ये एम नहीं है मेरा कि आंसर आ जाए और क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। मेरा एम ये है कि क्वेश्चन की मदद से हम कंसेप्ट को समझें। अगर मैं आप बैक चेक करके ले आता तो ये कंसेप्ट उतना बेटर नहीं क्लियर होता। तो मेरा ये है कि ये सवाल एग्जाम में आ चुका है तो अब नहीं आएगा, पर इसके जैसा कोई और क्वेश्चन आया तो हम उसको सॉल्व कर पाएँ। तो ये हो गया एक सिस्टर्न का एक क्वेश्चन, एक टाइप का क्वेश्चन। एक और है, देखो ये दोनों क्वेश्चन तुम होमवर्क में कर लेना, पंद्रह मेन और बीस वाला, ये भी आवर्स वाला है, सेम क्वेश्चन है। एक ये बनाते हैं फिर एंड करते हैं आज के सेशन को, ये वाला क्वेश्चन। एक और है पाइप एंड सिस्टर्न वाला, एक ये क्वेश्चन बनाइए फिर एंड करेंगे आज के सेशन को। लिख लो इसको, इस क्वेश्चन को एक बार ट्राई करो फिर एंड करते हैं। और जब सेशन खत्म हो जाएगा, ठीक है हमारा, तब तुम कमेंट में बताना कि नेक्स्ट क्या टॉपिक चाहते हैं और क्लास कैसी थी। इस तरीके से तुम्हारा जो, अ, फीडबैक होगा वो मुझे लाइव चैट में मत दो, वो मुझे कमेंट में दो ताकि मैं उसको पढ़ सकूं। इसका आंसर बता दो फिर एंड करेंगे सेशन। क्या बोल रहा है? सिस्टर्न जो है पाँच घंटे में फिल हो जाता है नॉर्मली। नॉर्मली जो सिस्टर्न है वो पाँच घंटे में फिल हो जाता है। कोई पूछ रहा है टेलीग्राम आईडी, ये क्वेश्चन सॉल्व कर लो फिर मैं दिखा दूंगा स्टार्टिंग में। A cistern is normally filled in five hours, ठीक। अच्छा, छह घंटा कब लगेगा? जब there is a leak at its bottom.
नॉर्मली पाँच घंटे में भर जाता था, पर अगर लीक हुआ तो छः घंटा लगेगा। तो आपको बताना है कि लीक एम्प्टी कितने देर में करेगा। ये कहानी है, कुछ नहीं है। देखो कोई ना कोई पाइप होगा जो सिस्टर्न को भर रहा होगा, पाइप या टैप कुछ भी हो। ये लोग पाँच घंटे में कितना काम कर रहे हैं, डब्ल्यू वर्क कर रहे हैं ये लोग। पाइप या टैप कुछ भी ले लो, नल या पाइप, पाइप ही मान लेता हूं। तो पाइप एक घंटे में कितना वर्क करेगा, डब्ल्यू बाय फाइव। पाइप का वर्क कितना होगा एक घंटे में, डब्ल्यू बाय फाइव। अच्छा, लीक के बारे में मुझे नहीं पता, तो लीक एम्प्टी कितने देर में कर रहा है, एक्स आवर्स में। तो लीक जो है एक्स आवर में कितना काम कर रहा है, माइनस डब्ल्यू। क्यों? क्योंकि वो एम्प्टी कर रहा है, नेगेटिव वर्क। तो लीक एक घंटे में कितना काम कर लेगा, minus W by X. Clear है ये चीज? <clears throat> पाइप एक घंटे में डब्ल्यू बाय फाइव, लीक एक घंटे में माइनस डब्ल्यू बाय एक्स, दोनों मिलके काम कर रहे हैं तो छह घंटे में भर रहा टंकी। तो six into W by five minus W by X is equals to W. सब कैंसिल हो गया, ठीक। हम्म, क्या बना, six by five minus six by X is equals to one, ठीक। वन इधर आ गया, माइनस किए तो क्या बन जाएगा, six by five minus one is equals to six by X, ये हो जाएगा वन बाय फाइव। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थर्टी आवर्स। मतलब लीक जो है तीस घंटे में पूरी टंकी को खाली कर देगा, अगर टंकी फुल रहा तो। लीक जो है अकेले अपने दम पे थर्टी आवर्स में पूरी टंकी को एम्प्टी कर देगा। दिस इज इट। ये था क्वेश्चन, <clears throat> देख लो उसको, थर्टी आवर्स में पूरा एम्प्टी कर देगा टैंक को। सबसे पहले आंसर किसका आया था, वेशु ने बोला था थर्टी आवर्स, गुड। नहीं, रोनी ने बोला था, नहीं उसके पहले भी थे, काफ़ी लोगों ने पहले से दिया आंसर। निक ने दिया था शायद सबसे पहले, ने भी दिया था। तो क्लियर है time and work? वाई और एन लिख के बताओ मेरे को, यस और नो। क्या क्लियर है time and work? अब कोई भी सवाल बना लोगे, कुछ थ्योरी नहीं पढ़ना, अब सीधा एग्जाम का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करो। हम्म, यस और नो बताइए मुझे। हाँ सही क्लियर हुआ नहीं हुआ time and work?
नहीं शुभम, टुमारो लेक्चर नहीं होगा, नेक्स्ट लेक्चर मंडे को प्लान कर रहा हूँ मैं। तुम्हें वो चैनल्स को सब्सक्राइब कर लो, वो तुम्हें लाइव सेक्शन में दिख जाएगा। जनरली मैंने जो शेड्यूल रखा है मंडे वेडनेसडे फ्राइडे, तीन दिन दो घंटा कुछ ना कुछ नया पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा time and work की कहानी ख़त्म। तीन टॉपिक आपके स्ट्रॉन्ग करा दिया हूँ। स्लाइड जो आप बोल रहे थे ना कहाँ मिलेगा, स्लाइड यहाँ मिल जाएगा। ये देख लो यार कहाँ गया, हम्म, हाँ ये ये स्लाइड यहाँ मिल जाएगा, स्लाइड आपको यहाँ मिल जाएगा। वन लाइफ ने एन लिखा है, ठीक है, वन लाइफ नो इशू। एक बार इस लेक्चर को फिर से देखना, यू नो अगर तुम दो घंटे सीरियसली देख लोगे ना तो कोई रीज़न नहीं है कि तुम्हें नहीं समझ में आए, कोई रीज़न नहीं है कि तुम्हें नहीं समझ में आए, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हो गई है और इसके बारे में आप एक बार देखिएगा ज़रूर। एस आई पी प्लस ये आपके ही बेनिफिशियल के लिए है कोर्स। जिस लेवल पे मैं सी सैट को पढ़ा रहा हूँ इसी लेवल पे हम लोग बाकी सारे टॉपिक्स को भी कवर करेंगे, ठीक। और अगर आप इसमें मेरा कोड यूज़ करेंगे A T live, capital A capital T L I V E, तो सिक्स थाउजेंड में ये पूरा का पूरा आपको कोर्स मिलेगा, ठीक है। तो चलिए फिर एंड करते हैं इस सेशन को। नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे मंडे को नए टॉपिक के साथ। Thank you.